AWAAZ INDIA TV के इस विशेष डिबेट में आप सबका स्वागत है। हमारे साथ आज दो मेहमान हैं और एक तीसरे मेहमान भी जल्द ही कनेक्ट हो गए। मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। हमारे बीच में राहुल वानखेड़े जी हैं, जो वंचित बहुजन आघाडी के अधिकृत उम्मीदवार हैं इस नागपुर स्नातक निर्वाचन क्षेत्र में, और साथ ही साथ अतुल खोब्रागडे जो युवा उम्मीदवार हैं, परिवर्तन पैनल से उम्मीदवार हैं, उनका भी बहुत बहुत स्वागत है।
जय भीम।
अब जो है चुनाव प्रचार अंतिम दौर में आ चुका है और लोगों के बीच में काफ़ी कंफ्यूजन है कि किसे वोट दिया जाए, कांग्रेस को दिया जाए, बीजेपी को दिया जाए, वंचित बहुजन आघाडी को दिया जाए, परिवर्तन पैनल को दी जाए, दिया जाए या सीनेट परिवर्तन पैनल को दिया जाए। और हम एक कोशिश करेंगे कि आज के इस चर्चा के माध्यम से, हालांकि हमने कांग्रेस और बीजेपी के भी उम्मीदवार को बुलाया था लेकिन वो नहीं आ पाए, हम एक कोशिश करेंगे कि कौन सक्षम और कौन प्रभावी उम्मीदवार जो है जिसे आप सिलेक्ट कर सकते हैं। जो ये पदवीधर मतदार संघ का जो इलेक्शन है, चुनाव है, 1958 में इसकी शुरुआत हुई थी और लगभग दो अवसर अगर छोड़ दिए जाए तो यहाँ से लगभग जो है ब्राह्मण उम्मीदवार जो है, उम्मीदवारी है वो जीते हैं। पंडित बच्छराज व्यास जीते हैं, श्रीधर सोहोनी जीते हैं, विष्णु देशपांडे, रामजीवन चौधरी, डॉक्टर प्रमिला टोपले, गंगाधर फडणवीस, नितिन गडकरी और अनिल सोले। तो बीजेपी के लिए जनरली ये ब्राह्मण्स के लिए ही ये जो कॉन्स्टिट्यूएंसी वो राखी हुई है, इसे कह, इस तरह से कहा जा सकता है। लेकिन 2008 के बाद में स्थितियां काफ़ी बदली थी। 2008 में पहली बार बहुजन समाज पार्टी ने अपना कैंडिडेट उतारा था इंजीनियर पडोले करके, जिससे 10,000 वोट लिया था। 2014 में किशोर गजभिये जो थे, आईएएस थे, इन्होंने इस मतदार संघ से चुनाव लड़ा बहुजन समाज पार्टी के समर्थन से, सपोर्ट से, और दो लगभग उन्नीस हज़ार पाँच सौ मतलब बीस हज़ार के आसपास वोट पाए थे। और उसके बाद एक एस्पिरेशन क्रिएट हो गया कि पदवीधर मतदार संघ में भी हम चुनाव कॉन्टेस्ट कर सकते हैं, जीत सकते हैं, क्योंकि जो मार्जिन था दो हज़ार बीस का वो लगभग तीस हज़ार के आसपास का मार्जिन था। कांग्रेस को लगभग बाईस हज़ार वोट थे और बीएसपी को जो थे बीस हज़ार वोट थे। तो इस तरह से दोनों मिलाकर देखा जाए तो चालीस हज़ार के आसपास वोट थे और विनर्स को जो थे वो फिफ्टी थाउजेंड के आसपास वोट थे। तो इसके बाद में एक एस्पिरेशन क्रिएट हुआ कि हम जीत सकते हैं। और जैसा कि हम सब जानते हैं, आप हमारे बीच में दो उम्मीदवार हैं, एक उम्मीदवार अभी आएंगे। सबसे युवा उम्मीदवार अतुल खोब्रागडे हमारे बीच है, उनसे मैं शुरुआत करना चाहूँगा कि आप इस इलेक्शन में सबसे युवा उम्मीदवार हैं और जैसा कि मैं देखता हूँ फेस कि सोशल मीडिया के पोस्ट को देखता हूँ तो कुछ लोगों का ऐसा कहना आता है कि अतुल काफ़ी युवा है, उसे काफ़ी आगे जाने की जो है काफ़ी समय है, आगे जा सकता है और इसके बावजूद भी आप इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर रहे हैं क्योंकि आप बहुत उम्मीद युवा उम्मीदवार हैं और आपको और बीस पच्चीस साल मूवमेंट में काम करना चाहिए ऐसा कुछ लोगों का। ये सोशल मीडिया के कमेंट्स के बारे में बता रहा हूँ मैं। तो आप और दूसरी बात ये भी थी कि एकी बेकी की टीम जो आपका एक पूरा ग्रुप था उसमें भी डिवीजन हुआ और दो ग्रुप्स बन गए, एक ग्रुप की तरफ से आप हैं, दूसरे ग्रुप की तरफ से Prashant Dekate भी हैं। तो ये कंफ्यूजन को कैसे दूर कर पाएंगे आप?
पहली बात तो जो है कि मेरे को बहुत काम करना चाहिए, आप सभी को पता है। नमस्कार सभी को। सभी को पता है कि मैं कितने दिन से मूवमेंट में काम कर रहा हूँ करके, और ख़ास करके एकेडमिक मूवमेंट में। मैं स्टूडेंट्स यूनियन से आया हुआ हूँ और स्टूडेंट के ही प्रॉब्लम्स पिछले 10-15 सालों से सॉल्व करते आया, स्टूडेंट के लिए लड़ते आया आ रहा हूँ।
आले
इसलिए मुझे नहीं लगता कि मेरे को ऐसा लगता होगा कि कोई भी किसी भी कॉन्टेस्ट करने के लिए कोई उम्र की कोई ज़रूरत नहीं होती। दूसरी बात यह है कि सभी लोगों का कहना है कि पदवीधर मतदार संघ का जो प्रॉब्लम है, पदवीधरों का जो प्रॉब्लम है, वो युवाओं का प्रॉब्लम है, बेरोजगारी का प्रॉब्लम है, शिक्षा का प्रॉब्लम है, वो युवाओं का प्रॉब्लम है।
आले
और सारे युवाओं को यही कहना है कि युवाओं के प्रॉब्लम्स को रिप्रेजेंट करने वाला ये युवा ही होना चाहिए।
हम्म हम्म ओके।
और इसलिए हमने पिछले दो सालों से कंटिन्यूसली ग्राउंड के ऊपर काम किया है, कंटिन्यूसली ग्राउंड के ऊपर काम किया है। जो यंत्रणा लगती है, जो टेक्निकल बातें रहती है, क्योंकि ग्रेजुएट कॉन्स्टिट्यूंसी का इलेक्शन ये मेन स्ट्रीम इलेक्शन के समान नहीं होता, ये बहुत ही सिलेक्टिव इलेक्शंस होता है, स्कैटर्ड होता है, और स्कैटर्ड होने की वजह से वो टारगेट करना पड़ता है और उस तरीके की उसके लिए वो यंत्रणा लगती है।
स्कैटर्ड है, राइट,
वो क्या सभा लेने से या रास्ते के ऊपर मोर्चे निकालने से वो नहीं होता है, वो उसके लिए एक सिस्टम लगती है और वो सिस्टम हमने पिछले दो सालों में अच्छी तरीके से डेवलप किया है।
ऐसा नहीं होता है, राइट।
इसलिए आज दो लाख चार हज़ार लोगों तक हमारे वोटर्स तक हमारा नाम गया है, हम वहाँ तक उनके साथ में कनेक्ट हो रहे हैं। तो ये यंत्रणा का ही है। दूसरी बात है कि हमारे साथ में युवा है जो वॉलंटियर बेस के ऊपर काम करते हैं, अलग अलग क्षेत्र में काम करने वाले लोग हैं, IT क्षेत्र में हो या IT क्षेत्र में हो, मेडिकल सेक्टर में हो, कमर्शियल सेक्टर में हो, सारे के सारे युवा हमारे साथ में काम करें। तो ये युवाओं का जज्बा है। व्हाट्सएप पर, फेसबुक के ऊपर जिस तरीके से शेयरिंग हो रहा है, जिस तरीके से बम्बरिंग हो रहा है, ये ये युवाओं ने खुद इनिशिएटिव लिया और युवाओं को लगता है कि अब युवाओं ने राजनीति में आना चाहिए करके, इसलिए हम ताकत के साथ में खड़े। रही बात दूसरी कि परिवर्तन पैनल में दो गुट हुए हैं, ऐसा ऐसा लोगों का कहना है, उस तरीके से इंटरप्रिटेशन किया जाता है, बल्कि ऐसा कुछ नहीं है। खुद जो जो बोलते हैं कि मैं आ, मैं इस पैनल का हूँ, उस ये परिवर्तन पैनल का हूँ, उन्होंने भी पिछले सीनेट के इलेक्शंस में तेरह साल सीनेट के इलेक्शंस में कभी बंजारी साहब के गुट से का, काम किया, कभी तायवाड़े साहब के गुट से चुनाव लड़े, लेकिन जीत कर नहीं है। हम जब सीनेट में आए तब वो उनको जीत कर लाया गया है और उसके बाद में वो कैंडिडेट थे। ऑर्गेनाइजेशंस ऑर्गेनाइजेशंस होता है और कैंडिडेट कैंडिडेट होता है। कल जाके अगर राजस्थान के अगर भी चार बीएसपी के आमदार अगर बाहर निकल जाते हैं और बोलते गुट है तो ऐसा नहीं होता है ना। ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइजेशन से, बहुजन समाज पार्टी बहुजन समाज पार्टी है, उसके ऊपर तो इफेक्ट नहीं होता है ना, दो टुकड़े ऐसा तो नहीं। तो जो जिस तरीके से कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए ये सारे के सारे मैसेज फॉरवर्ड किए जा रहे हैं, तो मुझे नहीं लगता। और सारी की सारी जनता, हमने जिस तरीके से काम किया है, सारी की सारी जनता हमारे पीछे में खड़ी है और ताकत के साथ में खड़ी है। यूथ है, महिला है, सीनियर्स लोग है, जो पॉलिटिक्स में कभी इंटरेस्ट नहीं लेते थे वो भी लोग हमारे लिए काम कर रहे हैं ग्राउंड लेवल के ऊपर, वो और वो भी वॉलंटियर बेसिस के ऊपर। इसलिए हम बोलते हैं कि हम अच्छे स्ट्रांगली कॉम्पिटिटर इस चुनाव में।
ओके ओके आप स्ट्रॉन्ग कॉम्पिटिटर है। मैं राहुल वानखेड़े सर के पास आऊँगा। सर, जैसा आपने अतुल को सुना, उसने कहा कि अब युवाओं की बारी है, युवाओं में राजनीति में आना चाहिए। आ, मैंने कुछ कमेंट्स आपके बारे में भी देखे। आ, आपने कहा कि आपका लगभग तीस पैंतीस साल का अनुभव है इस क्षेत्र का। आपने शुरुआती दौर में काफ़ी विद्रोही कवि रहे हैं, लेखक भी रहे हैं, काफ़ी अच्छा आपका ओरेटरशिप भी है और सुरेश भट्ट के साथ मिलकर काम किया हो या जो भी आंदोलन में आपने काम किया हो। एक कमेंट मैंने आपके बारे में ऐसा पढ़ा कि जैसा अतुल ने कहा कि अब युवाओं की बारी है, मैंने भी एक एक कमेंट में ऐसा पढ़ा कि जस आपने आपका सारा एक विवरण दिया गया था कि आपके बारे में उसको एक पोस्ट चल रही थी, तो उसने कहा कि अब युवाओं की बारी है, आपने तीस पैंतीस साल बहुत काम कर लिया, अब युवाओं को काम करने दीजिए, मौका मौका दीजिए। आप वंचित बहुजन आघाडी की तरफ से उम्मीदवार हैं, आप इस कमेंट का कैसे जवाब देंगे?
सबको जय भीम, जय बहुजन, जय ओबीसी, जय सेवा। देखिए, जिस हाउस की ये लड़ाई है, विधान परिषद, देखिए ये अपर हाउस है, इसे क्या कहते हैं?
है ना?
अपर हाउस कहते हैं।
राइट।
और इस हाउस के अंदर में जो लोग जाते हैं तो वो लोग उस उस क्षेत्र के ये जानी मानी हस्तियां रहती है। जैसे पत्रकार का एक रिप्रेजेंटेटिव जाता है, साहित्यिक का जाता है, कलावंत का जाता है, क्रीड़ा का जाता है, तो उस क्षेत्र के अंदर में उनकी 10-10, 20-20 साल, 25-25 साल की मेहनत रहती है, उनका एक अपना वर्चस्व रहता है, वो अपना कंट्रीब्यूशन रहता है। देखिए कि विधानसभा और विधान परिषद के जो हम इलेक्शन के लिए फॉर्म भरते हैं, उसकी जो उम्र है वो आप ध्यान में रखिए कि विधानसभा के लिए 25 साल उम्र है।
हम्म।
ये विधानसभा में जब पदवीधर लड़े, इसकी उम्र मिनिमम 30 साल चाहिए।
उसको लेकिन क्राइटेरिया को पूरा करता है।
नहीं नहीं, सुनिए ना आप, मैं क्या बता रहा हूँ, आगे की बात सुनिए ना। क्राइटेरिया पूरा हो गया, अनुभव का क्राइटेरिया, मेरे, मेरी बात सुनिए ना, अनुभव का क्राइटेरिया क्या बोलता है कि वहाँ अनुभवी लोग चाहिए जो वहाँ रख सकते बात को। कैसा है कि वो जवान है, काम कर रहे हैं, अच्छी बात है, हम उनको सपोर्ट करेंगे ना, वो बात नहीं है, पर पहले एक्सपीरियंस गेन करो, पूरी तरह समझ लो व्यवस्था को, पहले पहले पूरी तरह समझ लो, अपनी विचारधारा को पूरी तरह समझ लो, जोश में होश मत खोलो। जोश है ना, मानते हैं, पर जोश के, क्योंकि मैं भी स्टूडेंट लीडर रह चुका हूँ, मैं भी जेल भरो किया, इंजीनियरिंग कॉलेज के विद्यार्थियों को लेके मैं जेल भरो किया। पहला मोर्चा बाबा साहब का पुतला फोटो जब एबीवीपी ने फोड़ा, उम्र के अठारह साल में मैंने मोर्चा निकाला। तो मैं मैं स्टूडेंट लीडर रहा ना, तो मेरे को स्टूडेंट के प्रश्न मालूम है और मैं लड़ा हूँ उनके लिए और आज भी लड़ता हूँ। और जो जो लोगों को चेतना लाने की जो बात है इस पदवीधर मतदार संघ के अंदर सभी लोगों ने की है। सम्यक विचार सम्यक विद्यार्थी संघ हमारे साथ है, उन्होंने भी की, उन्होंने भी फॉर्म भरे, उन्होंने भी लोगों को जताया। हमारे साथ भी IT cell है, जवान लोगों का IT cell है।
तो कम है ऐसा कहते हैं आपके साथ, कम है युवाओं का जो टीम है, ऐसी ऐसे कहते हैं कि आपके साथ में युवाओं की टीम इतनी नहीं जितनी अतुल के साथ में है।
हाँ हाँ, नहीं नहीं, देखो एक बात बता रहा, सिर्फ युवाओं का युवा का इलेक्शन है क्या वो? ये बताओ मैं, सिर्फ युवाओं का इलेक्शन है क्या ये?
हम्म।
नहीं है। जो पचास साल की उम्र का है, साठ साल की, सत्तर, वो भी वोटर है ना भाई।
वो भी वोटर्स है। Okay
भाई मैं मानता हूँ ना, युवाओं की संख्या वोटरों की बीस परसेंट है, सिर्फ बीस परसेंट के ऊपर नहीं है। आप देख लीजिए लिस्ट, देखिए ना लिस्ट, तो भी बीस परसेंट लोग डिसाइड करेंगे क्या?
okay राइट राइट राइट
अस्सी परसेंट नहीं करेंगे।
ओके
और मेरी मेरी एक दूसरी बात है कहना, मैं आपको बता रहा हूँ कि पदवीधर मतदार संघ के अंदर में जो लड़ाई, एक विचारधारा की लड़ाई, और पैनल जो लड़ती है वो यूनिवर्सिटी के लिए लड़ती है, है कि नहीं?
hmm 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 राइट हाँ।
वो पैनल जो लड़ती है वो कॉलेज के लिए लड़ती है, वो सीनेट तक ठीक है। जब विधिमंडल का इलेक्शन है तो जो पार्टी है, पॉलिटिकल पार्टी है, उस पॉलिटिकल पार्टी को अध्यक्ष होता है, उसका कोई जाहिरनामा होता है, उसकी बॉडियाँ होती है, उसको इसके पहले की इलेक्शन का अनुभव होता है और उसके साथ में उसको लाखों वोट होते हैं। अब वंचित बहुजन आघाडी से मैं लड़ रहा हूं तो वंचित बहुजन आघाडी ने पूर्व विदर्भ में जो पदवीधर मतदार संघ हमारा है छह जिले का, उसमें सारे विधानसभा लड़ चुका है, छत्तीस के छत्तीस लड़ा ना। उसके बाद में वो सारी छह लोकसभा लड़ चुका है, ला, लाखों वोट लिए।
लेकिन इन्होंने दो साल से कंटिन्यू, दो साल से उन्होंने कंटिन्यू काम किया है फील्ड पे।
अरे हमने हम हमारी पार्टी ने तो चालीस साल से चल रहा ना ये, हम यहाँ नहीं लड़ रहे।
अच्छा,
देखो एक बात बता रहा आपको, हम यहाँ ही नहीं लड़ रहे। अब इनको लड़ना है तो हर जगह लड़ो, हमारा कहना है कि हर जगह लड़ो ना, या के औरंगाबाद में क्यों नहीं लड़ते, पुणे में क्यों, हम लड़ रहे हैं ना।
नहीं, उनका एक सीमित दायरा है फिलहाल, शुरुआत है।
नहीं नहीं, सीमित दायरे में हमारा कहना क्या है, पहले अनुभव गेन करो, पहले सोच गेन करो। और दूसरी बात है कि ये पैनल की लड़ाई नहीं है, ये राजनीतिक पर, ये आपने पहले कहा, एक मिनट, आपने पहले कहा कि पूरी बीजेपी जीतती आई, पॉलिटिकल पार्टी है ना, फिर पॉलिटिकल पार्टी को टक्कर कौन देगा?
ओके हाँ, ऑब्वियसली
पॉलिटिकल पार्टी देगी, तुम दोगे क्या टक्कर?
बिल्कुल सर ने जो कहा कि पॉलिटिकल पार्टी को टक्कर कौन देगा, पॉलिटिकल पार्टी ही देगी। जैसा कि हमने अभी जो चर्चा की थी कि लगभग बीजेपी इस चुनाव इसमें जीतते आई है और एक ही उम्मीदवार जो है, मैंने बिल्कुल संकोच नहीं है इसमें कि ब्राह्मण उम्मीदवार ही हमेशा जीतते आया है, एक दो अगर मौके छोड़ दिए जाए। जिस तरह से सर ने कहा कि पॉलिटिकल पार्टी का ही ये प्लेटफॉर्म है और आप बहुत नए हैं, आप परिवर्तन पैनल के माध्यम से कॉन्टेस्ट कर रहे हैं, आप कैसे टक्कर दे पाएंगे कांग्रेस बीजेपी के स्टॉलवर्ट्स को, या फिर इवन जो वंचित बहुजन आघाडी या बीएसपी है, इसको आप कैसे टक्कर दे पाएंगे?
देखो, मैं यहाँ कोई वाद विवाद करने के लिए भी नहीं आया हूँ और हमारा हमारा जो प्रतिस्पर्धी जो टारगेट है उनको आगे में रखकर हम हम देख रही हम चल रहे हैं।
नहीं नहीं, ये वाद विवाद का मुद्दा नहीं है, हम लोग जस्ट एक लॉजिक।
दूसरी बात, मेरे को नहीं लगता कि पॉलिटिकल पार्टी की विचारधारा को पॉलिटिकल पार्टी ही ये काउंटर कर सकते करके यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे सिंबल नहीं रहता है, यहाँ पे नाम रहता है, महत्व रहता है वो कैंडिडेट को नहीं, यहाँ पे प्रिफरेंसिव वोटिंग रहता है।
हम्म हम्म।
और दूसरी बात ये है कि अगर किसी को अगर टक्कर देना है, वो किसी के साथ में अगर हमको चुनाव में लड़ना है तो उसके लिए स्ट्रेटजी रहती है। आज बीजेपी क्यों चुनकर आ रही है बार बार, उनके लिए स्ट्रेटजी रहती, उसके लिए टेक्निक्स रहते हैं, उसके लिए ग्राउंड के ऊपर काम करने वाले वॉलंटियर्स रहते हैं, ग्राउंड के ऊपर कनेक्टिविटी करना पड़ता है, चैनलाइज करना पड़ता है, और जो जो सोर्सेस है वो सोर्सेस को पूरा झोंक देना पड़ता है।
अलग
सिर्फ नाम से खड़ा होने से कुछ नहीं होता है। वो ताक नहीं, चालीस साल का संगठन है।
बट क्योंकि चालीस साल का संगठन है, चालीस साल से काम कर रहा है।
मेन स्ट्रीम इलेक्शंस में और इस इलेक्शंस में फर्क होता है। यहाँ का ये जो वोटर्स जो होता है वो एजुकेटेड होता है, उसको एनालिसिस करते आता है क्या सही है और क्या गलत है करके। इसलिए मैं बोल रहा हूँ मेन स्ट्रीम इलेक्शन से अलग इलेक्शंस होता है, ये बहुत स्कैटर्ड वोटिंग होता है और स्कैटर्ड होने की वजह से उनको आइडेंटिफाई करना, उनको कलेक्ट करना, उनको चैनलाइज करना, ये बहुत ही मुश्किल बात होता है। ये एक दो महीने का काम नहीं है।
आपने कैसे किया पिछले दो सालों में, क्या अनुभव रहा आपका?
हमने जो जिस तरीके से हमने सीनेट में कॉन्टेस्ट किया था वो हमका हमारा सबसे बड़ा एग्जाम्पल था, एग्जाम्पल था यानी हमारा एक्सपीरियंस था, क्योंकि सीनेट में सीनेट के ही कॉन्टेस्ट में ये इलेक्शंस होता है। जिस तरीके से हमने हमको भी पहले बोला जाता था सीनेट में, सीनेट परिवर्तन सीने, सीनेट के वक्त परिवर्तन पैनल का संयोजक था मैं, ये सभी को पता है। जिस तरीके से जिस तरीके से हमने वोटिंग को ट्रांसफ़र किया इलेक्शंस के पहले तो सभी लोग हमको हंसते थे, अरे तुम यहाँ के नए लोग हो, यहाँ पे प्रस्तावित लोगों को कैसे आ, तुम लड़ोगे। जिस तरीके जिस जिस दिन इलेक्शंस हुआ था उस दिन जिस तरीके से हमने वोटिंग ट्रांसफ़र की थी, हमने हमको तो मीडिया ने भी कॉग्निजेंस नहीं दिया था पहले, लेकिन जिस दिन रिजल्ट लगा, दो सीनेटर्स हमने चुन के लाए, चार सीनेटर्स फर्स्ट रनर अप जब लाए, तब मीडिया के हर एक पेज के ऊपर हमारा फर्स्ट नेम था। तो ये टेक्निकल बात होती है, इसको टेक्निकल तरीके से ही लेके जाना पड़ता है। ये कोई मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स के समान नहीं होता है कि चुनाव आ गया, खड़े कर दिए, बैनर लगा दिए, ऐसा नहीं होता। ये बहुत ही सिस्टमेटिकली काम करता है, चैनलाइज करना पड़ता है, बहुत ही वॉलंटियर बेसिस के ऊपर काम करना पड़ता है और बहुत ही क्रिटिकल काम होता है। और पिछले दो सालों में आपको पता होगा कि खूब लड़ लो बेकी ने आता लड़ो या एक ही ने की टीम ने पिछले दो साल के ऊपर ग्राउंड लेवल के ऊपर काम किया है। हमने डोर टू डोर कैंपेनिंग किया। आप कोई भी नागपुर के किसी भी एरिया में जाकर देखो, हमने डेटा कलेक्ट किया है, लोगों के जाकर मिले, युवाओं के प्रॉब्लम्स को जाने, सीनियर्स लोगों के प्रॉब्लम्स को जाने, तब कहीं जाके हमने वो लोकसभा में भी हम हमने एक सामाजिक स्तर के ऊपर भूमिका ली, उसके बाद में विधानसभा में भी हमने भी सामाजिक स्तर के ऊपर जो भूमिका ली। आपको पता होगा कि देशपांडे सभागृह में दस अगस्त को जो हमने प्रोग्राम किया था, सारे पॉलिटिकल लोगों को हमने इन्वाइट किया था, ओपनली इन्विटेशन दिया था। तो ये हमारा जो ग्राउंड लेवल का जो काम है, यही हमारे लिए बेनिफिशियल है।
तो आपने पॉलिटिकल लोगों को इन्विटेशन दिया था और आप भी खुद पॉलिटिकल बन गए अभी।
नहीं, हमारा ये कहना था कि आज तक 2000 आपने बात किया कि 2008 में फर्स्ट टाइम कॉन्टेस्ट किया था पटोले साहब ने, उसके बाद में गजबे साहब ने कॉन्टेस्ट किया था।
वीएस पहले कॉन्टेस्ट किया था हाँ।
गजबे साहब ने फर्स्ट अटेम्प्ट में बीस हज़ार वोटिंग लेना ये छोटी मोटी बात नहीं, फर्स्ट अटेम्प्ट में। आज तक कांग्रेस को पच्चीस हज़ार के ऊपर जाते हुए देखे नहीं हमने, जब थर्ड फ्रंट नहीं भी था तब भी आज तक नहीं गए, तो अभी तो कोई चांसेस ही नहीं है बोलना। लेकिन लेकिन हमारा यही कहना था कि इस इलेक्शंस में, ये एकेडमिक इलेक्शंस होता है, ये इस सीनेट के इलेक्शंस में या इस इलेक्शंस में पॉलिटिकल पार्टियां इन्वॉल्व नहीं होती है।
नहीं, लेकिन बीजेपी तो कंटिन्यू इन इलेक्शन कॉन्टेस्ट करते हैं, कांग्रेस भी कॉन्टेस्ट करते आई है,
हाँ, वो वो एपिलेशंस रहता है, वो एपिलेशंस रहता है उस तरीके से, उस तरीके से हाँ मिल गया ना, एपिलेशंस मिल गया ना।
तो आपको भी आम आदमी पार्टी का एफिलिएशन मिल गया, उनका तो कोई अस्तित्व ही नहीं है महाराष्ट्र में।
हम नहीं नहीं, अस्तित्व है या नहीं है वो उसका उसके ऊपर डिपेंडेंट है। बात यह है कि तुम किस तरीके से काम करते हो, तुम्हारा विजन क्या है, तुम्हारा कंसेप्ट क्या है।
बिल्कुल, विजन कैसा है। और अतुल का कहना है कि ग्राउंड लेवल पे काफ़ी डोर टू डोर कैंपेन उन्होंने किया है पिछले दो सालों में, और एक नया जोश है, नई उमंग है, नई उम्मीद भी है उनके साथ में। और एकी बेकी की टीम ने कोशिश की थी सब पॉलिटिकल फ्रंट्स को इकट्ठा लाना। मेरे ख्याल से जब मैं मुझे पता है कि प्रकाश अंबेडकर साहब के पास भी हो गए थे, उन्होंने उनको भी उन्होंने कहा था कि आप भी एक फ्रंट पे आइए, लेकिन उसके बाद में सारी वो बातें नहीं हो पाई। एक बड़ा फंक्शन भी हुआ था। एक की बेकी की टीम एक ही नहीं कर पाई सारे एक पॉलिटिकल फ्रंट की, तो उन्हें लगा कि शायद हमने भी अभी इसमें कॉन्टेस्ट कर लेना चाहिए। ये सारे आपने अतुल की बातों का जिक्र किया कि कैसा युवाओं में जोश है, उम्मीद है और कैसा डोर टू डोर कैंपेन कर रहा है। मैं ये जानना चाहूँगा कि कांग्रेस बीजेपी को आप कैसे फाइट करेंगे, और इनका जो कैंपेन है, जो डोर टू डोर कैंपेन जा रहा है, इन्होंने जो वोटस्टर्स को इन्फ्लुएंस किया इतने बड़े पैमाने पे, जैसे उन्होंने किशोर गजभिये की भी बात कही कि पहली बार बीस हज़ार वोट लेना कोई मामूली बात नहीं थी, उसी तर्ज पर उन्होंने काम किया। आप कैसा इसको अपने तरफ से कैसे इसको काउंटर कर पाएंगे?
सबसे पहली बात आप ध्यान में रखिए कि पहले पडोले जी लड़े, पडोले बीएसपी के कैंडिडेट थे, मान गए आप, किसी पॉलिटिकल पार्टी के कैंडिडेट थे।
हम्म।
देखो यहाँ सपोर्ट नहीं रहता, ए बी फॉर्म रहता, ध्यान में रखना, ए बी फॉर्म होता है, ए बी फॉर्म मेरे को मिला, मिला ना, वैसे कांग्रेस वाले को ए बी फॉर्म मिला, बीजेपी वाले को ए बी फॉर्म मिला, क्यों दिया जाता है ए बी फॉर्म फिर?
हाँ, ये भी फॉर्म होता है। हाँ, नहीं, बाकी भी अन्य निर्दलीय भी लोग हैं ना, ऐसा
निर्दलीय है ना। नहीं, मैं क्या बोल रहा हूँ, ये पॉलिटिकल पार्टी का ही इलेक्शन है, क्योंकि पडोले को जो वोट मिला तो बीएसपी के कारण मिला था, क्योंकि बीएसपी का स्ट्रक्चर था टोटल, है ना, तालुका लेवल तक। दूसरी बात है कि जो यहाँ से किशोर जी गजभिये लड़े थे, किशोर जी गजभिये के पीछे में पूरा समाज और बीएसपी खड़ी थी, खड़ी थी ना।
इकट्ठा आई थी। हाँ, तो आ,
इस तो मेरा कहना यह है कि हर तालुका लेवल पे हमारी वंचित की कार्यकारिणी है, हर तालुका लेवल पे हमारी युवक की कार्यकारिणी है, हर तालुका लेवल पे हमारा सम्यक विद्यार्थी संघ है। तो ये सब युवक है, ये सारे युवक उन लोगों तक गए और जा रहे हैं कॉन्स्टेंटली। ये पॉलिटिकल पार्टी का जो स्ट्रक्चर होता है टोटल, महिला का एक विंग होता है, युवक का एक विंग होता है, जो मेन विंग होता है, उसके बाद में हमारे साथ में भारतीय बौद्ध महासभा है, उसके बाद में सम्यक विद्यार्थी संघ है। तो इन लोगों ने मेन स्ट्रीम के इलेक्शन में, देखिए मैं आपको बताता हूँ, मेन स्ट्रीम का इलेक्शन जो होता है उसी में ये सारे ग्रेजुएट इन्वॉल्व होते हैं, होते हैं, यानी उनका एक पॉलिटिकल व्यू बनता है, बनता है ना। तो पॉलिटिकल व्यू अगर मेन स्ट्रीम के अंदर में बनता है, वही पॉलिटिकल व्यू मेन स्ट्रीम का वो पदवीधर में काम में आता है।
क्योंकि बीजेपी
बट इसका ऐसा मायना नहीं है कि इन्होंने कॉन्टेस्ट नहीं करना चाहिए।
नहीं नहीं, हम ऐसे नहीं बोल रहे। हमारा कहना क्या है, सुनिए पहले आप। इन्होंने कॉन्टेस्ट नहीं करा, ऐसे हमारा कहना नहीं है। कॉन्टेस्ट करना चाहिए, मगर पॉलिटिकल पार्टी का फॉर्म लेकर कॉन्टेस्ट करो ना भाई। तुम पैनल क्या है, पैनल क्या है? पैनल एक कोई विचारधारा नहीं।
पैनल तो पैनल तो एनएमसी के इलेक्शन में भी होते हैं।
एक क्या के एनएमसी, देखो भाई विधिमंडल का इलेक्शन है मेरे भाई।
एनएम नहीं नहीं, मेरा ये कहने का ये था कि पैनल तो हर जगह होते हैं।
नहीं, मेरा कहना क्या, सुनो सुनो एक बात करता आपको। जब पॉलिटिकल पार्टी होती है तो पॉलिटिकल पार्टी का कोई अध्यक्ष होता है, उसकी कार्यकारिणी होती है, उसका कोई जाहिरनामा होता है, उसका कोई व्यू होता है, उसका कोई विचारधारा होती है, या कुछ भी नहीं है, सब हम इकट्ठा आ गए, कुछ विषय लिए, अच्छा कोई आंदोलन नहीं है, विद्यार्थियों हम सारा आंदोलन वंचित कर रही है। विद्यार्थी पायल तड़वी का आंदोलन हमने किया, रोहित वेमुला का आंदोलन हमने किया, हम सब हर आंदोलन में विद्यार्थियों के शिष्यवृत्ति का आंदोलन हमने किया। अब शिष्यवृत्ति मिलना चाहिए करके हमारा पूरा सम्यक विद्यार्थी संघ काम में लग गया। अभी जो छह लाख की जो क्राइटेरिया डाले थे ना प्रदेश के शिष्यवृत्ति के लिए, उसके खिलाफ सम्यक विद्यार्थी संघ ने आंदोलन किया और इन लोगों ने वो छह लाख का डालना चाहिए, आठ लाख का डालना चाहिए काम किया, समाज का नुकसान किया। समाज के नुकसान करने वाले अगर पैनल काम कर रहे होंगे तो भैया हम इसको साथ कैसे देना चाहिए समाज ने, ये समाज ने समझना चाहिए।
बिल्कुल, ये समाज समाज सोचेगा कि कैसा किसको साथ देना चाहिए किसको नहीं।
फिर
हमारे साथ Prashant Dekate जी भी अभी कनेक्ट हो चुके हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत इस चर्चा में। आ, हम लोग चर्चा कर रहे थे कि लगभग पिछले आ, जो अब तक के चुनाव हुए हैं लगभग दो ये छोड़ दिए जाए मौके तो बीजेपी ही लगभग यहाँ से जीती है और विशेषतः ब्राह्मण उम्मीदवार जीता है। हमने अतुल की भी बात सुनी, वानखेड़े सर की भी बात सुनी। अतुल ने कहा था कि एक ही बी की टीम में कोई बेकी नहीं हुई है। आपने तो तायवाड़े साथ सर के साथ भी काम किया है, आपने तो आ, आ, कभी इनके साथ भी काम किया है कांग्रेस के साथ में सीनेट मेंबर होते हुए, और अभी आपने ही इस ग्रुप को ब्रेक किया है। आपको क्या लगता है, क्योंकि लोगों में एक कंफ्यूजन है, जैसा कि ये तो पॉलिटिकल पार्टी है, वो तो अपने पार्टी के नाम से कॉन्टेस्ट कर रहे हैं, लेकिन आप दोनों जो है, आप एक संगठन बनाए थे एक ही बिकी का, सीनेट परिवर्तन पैनल के माध्यम से आप स्वयं सीनेट मेंबर भी बने थे। कुछ कमेंट्स मैंने आपके बारे में भी देखे थे, लोगों ने कहा था कि आप तो सीनेट मेंबर बनने के बाद भी आपको क्यों जरूरत है फिर इलेक्शन कॉन्टेस्ट करने की,
आ, हमारे मित्र अतुल खोबरागड़े जी अपने बात में क्या कहे वो तो मैंने सुना नहीं, मैं अभी भी आया। आ, मैं सेनेट मेंबर हूँ, आपको क्या गरज है इलेक्शन लड़ने की?
कॉन्टेस्ट करने की? यस,
ये सवाल आपने महापौर संदीप जोशी को भी पूछना चाहिए, ये सवाल आपने नरेंद्र मोदी को भी पूछना चाहिए। जब गुजरात के वो मुख्यमंत्री थे तो आपको क्या गरज थी पंतप्रधान की इलेक्शन लड़ने की? या संदीप जोशी को भी पूछना चाहिए।
नहीं, एक संगठन बना था आपका एक ही बेकी का, सबको चांस मिलना चाहिए था,
नहीं भाई वही नहीं, आप एक एक सवाल पूछेंगे तो मैं आप उसका जवाब दूंगा कि मैं सेनेट मेंबर हूँ इसलिए मैंने सेनेट में ही लड़ना चाहिए, मैंने विधायक का इलेक्शन नहीं लड़ना चाहिए, ऐसा कोई लिखा नहीं है, ऐसा कोई संविधान बना नहीं है।
लेकिन आपने दो ग्रुप बना दिए।
दो, दो ग्रुप हमने नहीं बनाए थे, हमने एक ही ग्रुप बनाया था। इसके लिए आपको थोड़ा हिस्ट्री में जाना पड़ेगा। नागपुर के कैंपस में कुछ पुरोगामी जो प्राध्यापक लोग हैं, जो विद्यार्थी लोग हैं, जो स्टूडेंट मूवमेंट से जुड़े थे, उन लोगों ने ये सोचा कि नागपुर यूनिवर्सिटी के जो इलेक्शन है सीनेट के, वो हमें लड़ने चाहिए। वो इलेक्शन लड़ने का जब मन में आया तब सीनेट परिवर्तन पैनल, सीनेट परिवर्तन पैनल, ये पैनल की घोषणा हुई। उस पैनल के जो ध्येय धोरण थे कि हम अकेले, मतलब बासा एक संगठन था नागपुर यूनिवर्सिटी में, डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर विद्यार्थी संगठना, जिसको उस समय के अध्यक्ष समीर महाजन लीड कर रहे थे, महेश बंसोड़ वहाँ पर थे, अमित झपाटे थे, ये सारे लोग उसमें लीड कर रहे थे। डॉक्टर ओमी ओपी चिमनकर थे जो कैंपस में आप सब जानते हैं।
ठीक है, ओके।
इन सारे पुरोगामी विचारधारा के, परिवर्तनवादी विचारधारा के लोगों ने ये बात सामने आई, सामने लाई और मीटिंगें हुई, चर्चा हुई। मन में आया कि हमने अभी एक पैनल बनाना चाहिए, तो पैनल का नाम क्या रखा जाए, तो सामूहिक चर्चा में आया कि सीनेट परिवर्तन पैनल ये नाम रखा जाए। तो अकेला बासा ये इलेक्शन नहीं लड़ सकता था, इसीलिए हम लोगों ने फुले शाह अम्बेडकरी आंदोलन में जो लोग काम कर रहे हैं, वो चाहे राजकीय पक्ष हो, सामाजिक संगठन हो, सांस्कृतिक संगठन हो, उनको हमने बोला कि आप भी आइए।
तो वो सब प्रोसेस हमको पता है कि आप सबने मिलकर इकट्ठा चुनाव लड़ा, बहुत अच्छा कॉन्टेस्ट भी किया, लेकिन ये बिखराव क्यों हुआ ये हम जानना चाहते हैं।
मैं वही बता रहा आपको, चुनाव में हमने सबने एक भूमिका कि हम लोग एक आ गए, इसीलिए उसमें बीएसपी थी, बीआरएसपी थी, बीवीएम था, बासा थी, नेशनल स्टूडेंट फेडरेशन थे, ये सब सब लोग थे, सपोर्ट किया था।
उन्होंने सपोर्ट किया था आपको,
सम्यक विद्यार्थी संघ भी था,
सम्यक विद्यार्थी आंदोलन के भी लोग थे, रोहित रोहित धोंगड़े जी वहाँ पे थे।
हमारे भी लोग थे, धोंगड़े जी थे, फिर।
Yes, thank you for correction me. तो ये सब लोग थे, तो हमने फिर सब विधानसभा और लोकसभा में लड़ने वाले सब लोग एक साथ आ गए। तो हमारे मित्र डॉक्टर अमित झपाटे ने एक पैनल का एक आह्वान लिखा था, उसमें एक लाइन लिखी थी जिसका नाम था खूब लड़ लो बेकी ने आता लौड़िया एक ही ने, इतना लिखा था। वो हिट भी हो गई बहुत। इलेक्शन हुए, हम दो लोग वहाँ पे चुन के आए। वो जो विजय था वो सामूहिक विजय था, वो किसी एक व्यक्ति विशेष का विजय नहीं था।
ऑब्वियसली, बिल्कुल, उसमें बीएसपी भी थी, सम्यक गुजराती संघ भी
और विजय सम्यक
हम भी थे, हम भी थे
था,
विद्यार्थी आंदोलन भी था,
ना भाई,
बीआरएसपी भी था।
हम भी थे,
हम्म।
फिर
संदीप नंदेश्वर भी था, वो ये कर रहे थे।
फिर
ये सारे लोगों का सामूहिक विजय था। उस विजय का श्रेय एक व्यक्ति विशेष को देना ये कदापि अच्छा नहीं है, गलत भी है।
गलत है वो।
तो ये चुनाव के बाद, चुनाव के बाद क्या हुआ, <clears throat> विधान परिषद के माहौल तैयार हो गया, नोटिफिकेशन आया। तो नोटिफिकेशन आने के बाद हमारे कुछ मित्रों ने 12 जनवरी को सोशल मीडिया पे एक पोस्ट डाली कि 15 जनवरी को बानाई के सभागृह में विधान परिषद के उम्मीदवार माननीय श्री अतुल खोबरागड़े, इनका उम्मीदवारी का हम जाहिर ये कर रहे हैं।
हम्म।
अब सीनेट परिवर्तन पैनल की कोर टीम बनी थी, एक निवड़ समिति थी, बाकी संगठन थे। उन संगठन के लोगों को पूछा गया कि आपको कुछ पता है, कुछ चर्चा हुई? कुछ नहीं। हमने मीटिंग ली तेरह तेरह तारीख को
हम्म।
कि भाई ये सब कैसे हुआ, क्या हुआ, उसमें बात नहीं बन पाई और पंद्रह तारीख का कार्यक्रम हुआ।
हम्म।
सीनेट परिवर्तन पैनल के जो इतर घटक संगठन थे, बासा थी, बीवीएम था, बीआरवीएम और आ, बाकी लोग थे। हमने दीक्षा भूमि के जो ओपन ग्राउंड है वहाँ पे एक मीटिंग ली और उस मीटिंग में निर्णय लिया कि हम लोग सीनेट परिवर्तन पैनल के माध्यम से आने वाले दिनों में चुनाव लड़ेंगे। अब सीनेट परिवर्तन पैनल के बाकी सात आठ संगठन हमारे साथ में हैं, उसमें से एक संगठन बाहर जाकर सीनेट शब्दों, सीनेट परिवर्तन पैनल के सीनेट को हटाकर परिवर्तन पैनल बनाते हैं। उस सीनेट परिवर्तन पैनल की जो टैगलाइन थी, खूब लड़ लो बेकी ने आता लड़ो एक ही ने, उसमें च जोड़ते हैं, उसकी एक टीम बनाते हैं और अपनी उम्मीदवारी घोषित करते हैं। तो आप बताइए कि एक संघ सीनेट पैनल को जो सात आठ संगठन मिलकर बनाई थी, उसमें से एक घटक संगठना बाहर जाकर वो फैब्रिकेशन करके टैगलाइन का और पैनल के नाम का करते हैं, तो आप डिसाइड करिए कि हमारे मित्रों ने की बेकी की कि हमने की,
लेकिन अगर अगर एक हाँ नहीं, लेकिन अगर एक युवा सामने जा रहा है, उसका उसने काफ़ी काम भी किया है, मेहनत भी किया है, तो आपने क्यों मीटिंग लेकर समझाया नहीं उनको या फिर बात नहीं की, आपकी कोई संवाद नहीं हुआ?
हमने कोशिश की।
आपने ये जो आपके ऊपर आरोप लगा है आपके संगठना कि आप आप ही उसमें ब्रेक किया है और आपने भी संवाद नहीं किया, किसी से किसी से पूछा नहीं, साथ, आपको क्या लगता है अतुल, इसका जवाब देना पड़ेगा?
ये
देखो, बात यह है कि ये चुनाव है और चुनाव में हर कोई अपने अपने कन्वीनियंस के साथ में बात करेगा। सर ने जिस तरीके से बात किया था कि हमको सीनेटी कॉन्टेस्ट करना है, ये बात गलत है। उसके पीछे का एक रीजन था कि ओवरऑल जो बहुजन राजनीति में जो उदासीनता हुई है, नहीं नहीं नहीं, सुनो ना सुनो ना सुनो ना, जो ओवरऑल जो पूरे इसमें उदासीनता हुई है, निर्माण हुई है, उस उदासीनता को दूर करने के लिए, राजनीति में युवाओं को लाने के लिए हमको सोसाइटी के आगे, समाज के आगे, बहुजन समाज में हमको एक मॉडल सेट करना है।
तो आप एक नया ऑप्शन देना चाहते थे? नहीं, लेकिन मैं जानना चाहता हूँ एक बात, एक बात, वंचित बहुजन आघाडी को लोकसभा में पचास लाख बयालीस
नहीं नहीं, सुनो ना सुनो ना,
बयालीस बयालीस लाख
लाख वोट
ये वंचित
वोट साढ़े
मिले, लोकसभा में मिले,
बहुजन आघाड़ी का लोग,
सत्ताईस लाख।
तो ये ये उदासीनता कहाँ है? ये तो लोगों का,
नहीं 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 नहीं, ये बात की बात है, ये बात की मैं मैं शुरुआत की बात बोल रहा हूँ, मैं मैं 2017 की, क्योंकि सीनेट का इलेक्शन उसके पहले हुआ था, उदासीनता निर्माण हुई थी, उसको उदासीनता को दूर करने के लिए हमको एक मॉडल सेट करना है और युवाओं को युवाओं को इन्वॉल्व करना, क्योंकि सोसाइटी के आगे मॉडल दिखाना पड़ता है, तब कहीं जाके लोगों के आ,
ये आप लोग इकट्ठा ये समझ गए यार, उन्होंने बताया पूरा हिस्ट्री।
ऑब्वियसली विश्वास करते हैं, ट्रस्ट करते हैं लोग।
डोमेन में विश्वासार्हता निर्माण होती है।
हम्म।
और इस वजह से हमने वो सीनेट को कंटेस्ट किया था। अभी सीनेट के सीनेट के वक्त में कौन सी कौन सी ऑर्गेनाइजेशंस आई थी, कहाँ पे मीटिंग हुआ करती थी और कौन से कौन से ऑर्गेनाइजेशंस फूटे हैं, ये सर ने एक्सप्लेन करके बताना चाहिए कि कौन कौन ऑर्गेनाइजेशन उनके साथ में है।
नहीं नहीं, मैं अभी उसमें नहीं जाना चाहूँगा।
नहीं नहीं, वो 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 और दूसरे दूसरे
मैं मैं ये समझना चाहूँगा आपसे कि आप जैसा इन्होंने कहा, जिन्होंने कहा कि आप अकेले से निकल गए, आपका एक संगठन अलग के लिए निकल गए,
बात बात गलत है, बात गलत है। वो आरोप लगाना एक बात और उसको प्रूव करना, और मैं बोलता हूँ प्रूव करके दिखाए ना, मैं अकेला कैसा निकल गया, मैं मैं कैसा निकल गया।
ठीक है, आप बताइए, आप आप अपना एक्सप्लेनेशन दीजिए।
उस वक्त मैं उस परिवर्तन पैनल, वो सीनेट परिवर्तन पैनल का संयोजक था, परिवर्तन पैनल का, और सर कैंडिडेट थे, ये कोर कमेटी के मेंबर नहीं थे।
हाँ सही बात है,
सर ने पिछले तेरह साल में कभी कांग्रेस के पैनल से तो कभी अलग पैनल से चुनाव लड़ा है, आज तक इनको किसी ने चुन के दिया नहीं है।
वो मेहनत कर रहे थे वो।
वो हाँ चल रहे थे तेरह साल, तेरह साल कभी अभिजीत वंजारी साहब के पैनल से खड़े रहते थे, कभी बबन राव तायवाड़े के पैनल से खड़े रहते थे, तो आज तक तेरह सालों में इनको चुन के नहीं दिया। और सर चुनकर भी आए थे, वो आखिरी प्रेफरेंस में चुन के आ गए हैं, तो उनके लिए हम लोगों ने कितनी मेहनत लिया होगा एज ए संगठन करके, तो ये सबको पता होगा।
हाँ, अपना मुद्दा यह है कि अपना मुद्दा यह है कि बिखराव क्यों हुआ। हाँ,
दूसरी बात यह है कि उसके बाद में ठीक है, सीनेट हमारे सोसाइटी के आगे हमने सीनेट जीता, सोसाइटी के आगे हमने आ, सीनेट जीतने के बाद में सोसाइटी के आपने आगे हमने मॉडल डेवलप किया, मॉडल दिया।
थोड़ा सा खुला करना चाहिए,
उसके बाद में इस सीनेट परिवर्तन पैनल की खूब लड़ लो एकीने बेकीने, ये कैप्शन स्लोगन लेके जिस तरीके से हमने सोसाइटी में गए, लोगों को कनेक्ट करे, सामाजिक स्तर के ऊपर लोगों को कनेक्ट करने के लिए गए थे, तब डेकाटे सर कहाँ थे?
कर ओपन कर पूर्ण। हम्म,
बात है सिर्फ चुनाव आना और खड़ा हो जाना और फ्रैक्शन सही करके दिखाना, ये बात होती है चुनाव में, वो वो ये उनका एक ये रहता है।
चलो ठीक है, आप आपका
लेकिन सामाजिक स्तर के ऊपर जब ग्राउंड बनाना होता है, एज ए संगठन करके जब काम करना होता है, तब आप कहाँ थे? ये भी हम लोगों ने पूछना चाहिए था।
नहीं, लेकिन इनका कहना है कि इनके साथ में सात आठ संगठन है और आपके साथ में संगठना नहीं है उतनी।
नहीं ब, बत, बताना चाहिए ना कि कौन से कौन से ऑफिशियल उनके साथ में
मैं थोड़ा इंटरप्ट करूँ क्या आपको, एक ही
हाँ हाँ,
संगठन कौन से होने चाहिए।
एक सेकंड के लिए, एक सेकंड के लिए। देखो, युवाओं के लिए लड़ रहे हो, ठीक है। पैंडेमिक के अंदर में तीन युवाओं के ऊपर में एट्रोसिटी हुई। एक बंसोड़, अरविंद बंसोड़ मारा गया, दूसरा रिंकी पाटिल को मरे तक मारा गया, तीसरा सातपुते को हल्ला हुआ। ये तीनों जवान हैं, एक एमबीए है, दूसरा आईएएस के लिए तैयारी कर रहा था, तीसरा भी बी है। ये तीनों लोगों के ऊपर में जब मनुवादियों ने हमला किया तो मेरा कहना इन युवकों से, आप कहाँ थे? मैं लड़ा उसके लिए, हमारा पूरा संगठन लड़ा उसके लिए, और आप कहाँ थे? युवक की बात करते ना, तो युवक के ऊपर जब अत्याचार होते आप कहाँ रहते हो?
रोहित का इंस्टीट्यूशनल डिस्क्रिमिनेशन जब हुआ था तब बहुत बड़ा मोर्चा निकाला था।
हाँ? ये मैं अभी की बात बता रहा हूँ, और रोहित के लिए सब लोग लड़े, समझे?
पायल तड़वी, पायल तड़वी का जब मैटर, पायल
पायल तड़वी के लिए वंचित ने
नहीं नहीं बराबर है, ये
पायल तड़वी
वंचित लड़ रही थी,
सभी लोग सभी लोग सभी
का जब मैटर हुआ था,
आज भी वंचित
लोग
ऐसा ऐसा नहीं है।
लड़ रही है, ऐसा नहीं है।
एक मिनट एक मिनट, अभी मुझे ऐसा लगता है कि
पायल तड़वी के लिए
सिर्फ
सभी लोग
एकेडमिक एकेडमिक सेशन में,
वोट देखो, सिर्फ वोट मांगना और नोट मांगना, अगर ये राजनीति होगी तो ये राजनीति गलत ट्रेंड सेट कर रही है, ये हमारा कहना है। और तो दूसरी बात, एक बात बताता, जब खुद के अंदर की एक ही नहीं रख सकते, समाज को क्या संदेश दोगे आप?
और दूसरे, दूसरे बात,
नहीं तो आपके भी लोग टूट गए,
नहीं तो टूटे तो जो टूटे तो हम तो जुड़े ना। देखो हमारे साथ में आज आप, आपने यहाँ इंटरव्यू लिया, लिया कि नहीं? हर समाज का आदमी है हमारे साथ में, जुड़े कि नहीं? तो जो संकल्पना है रिपब्लिकन पार्टी के, नहीं नहीं है ना, तो हमारे साथ तो नेता लोग हैं उनके।
अब इनके साथ भी ओबीसी, इनके साथ भी ओबीसी है, ट्राइबल के साथ भी, इनके साथ भी है, सभी के साथ में है। अच्छा, मैं, अ, प्रशांत जी, हाँ,
हाँ, मैं थोड़ा सा, अतुल भाई ने जो बात बताई कि मैं तेरह साल से जीता नहीं और कभी कांग्रेस की तरफ से कभी अभिजीत और बबन राव जी का नाम लिया गया।
और इस बार तो आप बीएसपी का भी कैंडिडेट बन के सपोर्ट, सपोर्ट की बात कर रहे हैं।
मैं हाँ, उस पर मैं आ रहा हूँ, उस पर मैं आ रहा हूँ। पर जो आरोप मुझ पर लगाया गया, क्या होता है जब पैनल बनती है तो पैनल कोई पक्ष नहीं होता। इसका जिक्र हमारे मित्र वानखेड़े साहब ने किया कि पैनल में क्या होता है कि दस सीटें होती है तो समविचारी लोगों को पूछा जाता है कि आप हमारे पैनल में
क्या मतलब?
आ जाओ।
आते, आते क्या। दस सीटें होती है तो उसमें कांग्रेस का कोई पैनल ऐसा नहीं है, कांग्रेस में कोई काम करता है इसलिए कांग्रेस का पैनल ऐसे बात नहीं है। बबन राव जी का नाम लिया गया तायवाड़े साहब का कि उन्होंने एक पैनल बनाई थी जिसका नाम था सेकुलर पैनल। अब सेकुलर पैनल में दस सीटें होती है, मैं रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करता हूँ तो मुझे एक सीट वहाँ से दी गई।
बट इनका कहना है कि वो कांग्रेस के लोग हैं ना, वो कांग्रेस के लोग हैं।
इसका मतलब ये नहीं है, नहीं नहीं वो ठीक है, उसके पीछे भी बहुत हिस्ट्री है, उसके पीछे डिबेट करेंगे तो एक घंटा लगेगा। जब भी दो हज़ार पाँच में मैंने पहला इलेक्शन लड़ा था तब अंबेडकर थॉट्स में एक मीटिंग हुई थी कि हम लोग भी अंबेडकरी समाज से एक पैनल बनाएंगे। हाँ हाँ लोग बोलते गए और पैनल कुछ बना नहीं, पर मुझे लड़ना था, मैं लड़ा।
चलो ठीक है, आप कॉन्टेस्ट किया, मैं इस
तो मैं नहीं, मैं आरोप, मैं आरोप जो हुआ कि मैं कांग्रेस के तरफ से लड़ा, ये सरासर गलत है। मैं कभी कांग्रेस में था नहीं, ना रहूंगा, ना कभी था, अभी भी हूँ।
ओके ठीक है, मैं अभी जानना चाहूंगा कि ये जैसा अभी आपने थोड़ा सा सुना होगा, लेकिन अपने सर ने अपने वक्तव्य दिया कि वो किस तरह से कांग्रेस बीजेपी का मुकाबला कर रहे हैं, अतुल ने भी बताया था। आप किस तरह से, क्योंकि आप भी विनिंग, विन कैंडिडेट होने का दावा करते हैं, तो आप की कैसी रणनीति है, कैसी तैयारी है कि आप कांग्रेस बीजेपी से मुकाबला करेंगे? और एक बात बताता हूँ सर कि सर ने कहा था कि ये इलेक्शन जो होता है कि वो पार्टी का होता है, पॉलिटिकल पार्टी उसको सपोर्ट करती है, एबी फॉर्म देती है। आपके पास भी फॉर्म नहीं है, इनके पास भी फॉर्म नहीं है, आप कैसा मुकाबला करेंगे?
हाँ, आ, आपको बता दूं, मैं AWAAZ INDIA TV के माध्यम से मैंने आ, बहुजन समाज पार्टी को मेरी उम्मीदवारी का एप्लीकेशन दिया था। जब चुनाव की घोषणा हुई तो हमने सीनेट परिवर्तन पैनल के माध्यम से जो यूनिवर्सिटी में लड़ी थी, हमने तैयारी शुरू की। पर हमको लगा अगर कोई हमारे विचारधारा को मेल खाता पक्ष अगर हमको उम्मीदवारी या समर्थन देता है तो अच्छी बात है। इसलिए हमने आ, हमारे पदाधिकारियों ने चर्चा करके ये निर्णय लिया कि हम लोग बहुजन समाज पार्टी को अपनी उम्मीदवारी मांगेंगे। तो उन्होंने कल पच्चीस परसों छब्बीस पच्चीस तारीख को आ, जिला प्रभारी जो नागपुर के हैं माननीय नितिन शिंगाड़े जी, उन्होंने महाराष्ट्र प्रदेश के जो प्रदेश प्रदेश अध्यक्ष है माननीय अजय आ,
ताजने जी,
संदीप ताजने।
ताजने जी, संदीप ताजने जी, एडवोकेट संदीप ताजने जी, उनके आदेश से मुझे अपनी पार्टी का, बहुजन समाज पार्टी का आ, समर्थन घोषित किया है।
वो समर्थन सिर्फ मायावती दे सकती है, कोई दूसरा दे नहीं सकता।
नहीं नहीं ऐसा ऐसा
हाँ नहीं नहीं, ये देखो
नहीं नहीं आप
नहीं अभी और
मायावती, ये देखो एक बार ये भी फॉर्म ही मायावती देती है, ध्यान में रखना। देखो कोई भी ऐसे, मैं ऐसी दस लेटर ला सकता हूँ, बोलो लाऊं?
नहीं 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 sir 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 sir
नहीं वानखेड़े साहब ऐसे नहीं।
मेरा कहना इतना है कि भाई थोड़ी मैच्योर हो जाओ यार, हम तो साथ में है ना भैया, आगे का फ्यूचर तो इनको ही संभालना है बा, तो हमारा कहना है थोड़ा मैच्योर हो जाओ, थोड़ा सा अनुभव ले लो और फिर आगे बढ़ो।
ठीक है लेकिन
अब हमारे ये साथी है, ये साथी काफी जुझारू है, 2005 से लड़ रहे हैं, तो इनको भी हमको आगे बढ़ाना है, इनको छोटा नहीं रखना है। हम नहीं नहीं मैं हाँ अभी बोले आपको, यस यस, अभी अभी मैं बात पॉइंट पे, मेरे को ये आपके मुंह से सुनना था, यही सुनना था मेरे को।
तो आपने बड़ा मन करना चाहिए था फिर।
तो क्या हुआ कि मेरी उम्मीदवारी जो है वो 14 जनवरी को घोषित हुई पत्रकार परिषद लेके, और हमने समाज को ये कहा, हमने समाज को ये कहा कि मेरे से अच्छा, मेरे से अच्छा सभी मायने में अगर कोई कैंडिडेट आता है तो मैं पीछे लेता हूं। सुनो, मैं इन, इनके जो इज्जत खोबरागड़े साहब है उनको फोन किया मैंने, मैंने बोला सर मेरी उम्मीदवारी घोषित हुई है, तो नहीं नहीं मैं क्यों नहीं लूं, नहीं नहीं मैं लेता हूं, मैं लूंगा,
ना आप, आप ईजेड सर का नाम मत लो यहाँ पे राज, नहीं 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 नहीं, सुनो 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 सुनो
नहीं नहीं एक मिनट एक मिनट
एक एक मिनट
सुनो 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 सुनो
चलो
सुनो, दूसरी बात बताता, दूसरी बात बताता।
सुनो, नहीं नहीं नहीं, सुनो सुनो।
उन्होंने क्या कहा कि राहुल तुम सीरियसली लड़ रहे हो, मैं बोला बिल्कुल सीरियसली लड़ रहा हूं। तो बोले ठीक है मेरी शुभकामनाएं। और 15 तारीख को इन लोगों ने, हमारे लोग भी चर्चा करने गए थे बानाई में, बानाई में चर्चा करने जाने के बाद में वो थोपा गया, चर्चा नहीं हुई, कुछ भी नहीं हुई। इनके पास भी गया था मैं, इनके वो सबको, मेरा कहना वो नहीं है, मेरा कहना क्या था मैं आपको बताता हूँ।
चलो लड़ने का अधिकार सभी को है मुझे ऐसा लगता है।
उस मीटिंग में समाज, उस मीटिंग में समाज के सारे प्रतिष्ठित लोग थे।
दो एक बात मैं आपको बताता हूँ, मैं सर तो किसी को बोलने नहीं दिया गया, किसी को, देखो ये ऐसे देखो, नहीं नहीं भैया हमारे आपके पैनल के साथ में जितने लोग थे वो सब लोगों को बोलने देना चाहिए था।
उस, उस मीटिंग कैसा बोलेंगे तुम्हारे प्रोग्राम में तुम्हारा, तुम्हारा नहीं, देखो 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 सुनो सुनो, नहीं नहीं, अननेसेसरी एलिगेशन, अननेसेसरी एलिगेशन, अननेसेसरी एलिगेशन मत करो।
क्यों बुलाया फिर?
ठीक है सर सर सर
किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का प्रोटोकॉल होता है।
मैं कहना बुलाया क्यों, बुलाया क्यों फिर, बुलाया क्यों?
सर एक मिनट एक मिनट ठीक है अभी अभी
किसने बुलाया आपको?
अरे
अभी आज मुद्दा ये है।
आपको कि, किसने बुलाया?
पीसी सर को किसने बुलाया, पीसी सर को
पीछे
नहीं नहीं राहुल सर एक
किसने बुलाया?
पीछे सर को पूछो
मिनट अतुल अतुल एक मिनट एक मिनट एक मिनट।
ऐसे थोड़ी है
अभी अभी आज का मुद्दा यह है कि हम इस बात पे चर्चा कर
किसने बुलाया।
फिर।
रहे हैं कि अभी ये सारी बातें
हर, हर
हाँ
हो गई क्या होना चाहिए था?
प्रोग्राम का, हर पार्टी का अपना एक प्रोटोकॉल होता है और प्रोटोकॉल प्रोटोकॉल पार्टी नहीं है ना।
पार्टी से नहीं है भाई तुम्हारी, कोई पार्टी नहीं है यार।
कंटिन्यू कीजिए।
एक राष्ट्रीय पक्ष बहुजन समाज पार्टी, जिसका मैं पहले से कार्यकर्ता रहा हूँ, पद लेके भले ही काम नहीं किया हो, पर मैं माननीय कांशीराम जी के आदर्शों का आदर्शों को मानता हूँ।
जाओ सुनो।
तो मैं ये कह रहा था कि वानखेड़े साहब हमारे मित्र हैं, उन्होंने कहा कि हमारे भाई है, वो तो भाई है ही है। जहाँ तक इलेक्शन की बात आती है तो ये बात बिगड़ बिगड़ती है। तो उन, उन्होंने मुझे अपने पक्ष का ए बी फॉर्म देने की बात कही थी। कुछ टेक्निकल अड़चने आई होगी, पदाधिकारियों को कुछ लगा होगा तो वो उस वक्त दे नहीं पाए। पर मैं आज की तारीख में आपके स्टूडियो में जो बैठा हूँ तो बहुजन समाज पार्टी का समर्थित उम्मीदवार करके आपसे मैं बात कर रहा हूँ। तो जो आरोप या प्रत्यारोप हो रहा है कि इस चुनाव में पक्ष ही लड़ने चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। एक विचारधारा लेकर कोई आदमी लड़ रहा है और उसको कोई बड़ा पक्ष, बड़ा संगठन समर्थन कर रहा है तो संवैधानिक अधिकार उसका भी है। आपको बता दूं, बहुजन मुक्ति पार्टी जो बामसेफ समर प्रणीत है, उनका भी पूरे देश में बड़ा नेटवर्क है, उन्होंने भी हमको जाहिर समर्थन दिया है, उनको उन्होंने वीडियो जारी किया है। संभाजी ब्रिगेड के माननीय प्रवीण दादा गायकवाड़, उन्होंने हमको सपोर्ट दिया है। आ, ऐसे बहुत सारी पुरोगामी संगठन संगठना है जो हमारे साथ आ, हमारे मेरे उम्मीदवारी को लेकर उत्साहित है और उन्होंने समर्थन दिया है।
चलो ठीक है, बहुत
एक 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 थोड़ा थोड़ा दो मिनट, सिर्फ दो मिनट लूंगा आपके, कि हम बीएसपी के साथ में गए चार महीने से बात कर रहे थे, क्योंकि मैं ओरिजिनल बीएसपी वाला हूँ, मैं बीएसपी में था, काशीराम जी के साथ काम किया, मायावती जी के साथ काम किया, दो लोकसभा या लड़वाया।
हम्म हाँ।
तो बात कैसी थी, मैं उनके साथ बात कर रहा था कि भाई बोला देखो हम हमारा कैंडिडेट घोषित होगा, मैं कैंडिडेट हूँ, आप कैंडिडेट मत दीजिए, ये बता रहा मैं आपको। तो आखिर कश्मकश में उन्होंने कैंडिडेट नहीं दिया, तो हमने ये डिसाइड किया डिसाइड किया मैं सारे समाज को बताना चाहता हूँ आपके टीवी के माध्यम से कि आने वाला जो शिक्षक मतदार संघ का इलेक्शन है उसमें हमारा कैंडिडेट नहीं होगा, हम बीएसपी के साथ बैठेंगे। बीएसपी आज हमारा प्रचार कर रही है, उसके सारे कार्यकर्ता प्रचार कर। आगे की रणनीति मैं आपको बताता हूं, आने वाले कारपोरेशन के अंदर में बीएसपी और हम आधी आधी टिकटा लेकर एक दूसरे का सहयोग करके लड़ेंगे और इस कारपोरेशन के अंदर में हम संघ भूमिका ये निकाल कर हम दीक्षा भूमि का, देखो एक मिनट एक मिनट, दीक्षा भूमि का झंडा लड़ाएंगे।
नहीं, वो बीएसपी और वो आप मिलकर डिसाइड करना, अभी तो मैं अभी अभी अब ऑब्वियसली आपका आपका सोच अच्छी है, लेकिन let them BSP के अध्यक्ष को आने दीजिए और वो क्लेरिफाई करने दीजिए कि उनको क्या करना है, क्या सोच है। आ, मैं अभी आ, इस चर्चा के अंतिम दौर पे जाऊंगा। मैं अतुल से जानना चाहूंगा कि जैसा कि हम लोग सब आपस में डिबेट किए कि ये ये होना चाहिए था, वो नहीं होना चाहिए था, लेकिन अब हम जीतना, तीन, तीनों में से हर व्यक्ति का दावा है कि हम जीत के करीब हैं, लेकिन जीतने के लिए केवल अपने वोटों के अलावा भी ओबीसी वोट्स की ज़रूरत है, क्योंकि यही एक सबसे डिसाइडिंग फैक्टर है कि वो वोट्स मिलने चाहिए। ट्राइबल्स वोट है, हल्बा वोट है, माइनॉरिटी वोट है, जो भी अलग अलग कम्युनिटीज़ के वोट है, वो वोट अगर आप मिलते हैं तो ही आप जीतने की दावा करते हैं, अदरवाइज आप जीत नहीं सकते। तो मैं अतुल से जानना चाहूँगा कि पिछले दो महीने की आप, पिछले दो साल की आपने बात कही कि आपने बहुत ग्राउंड वर्क किया, मेहनत की, युवाओं को जोड़ा, संगठन बनाया, सब कुछ किया, लेकिन ओबीसी या बाकी votes rather than schedule caste votes पाने के लिए आपने क्या किया और कहाँ तक आप सफल हुए उसमें?
हम जो यहाँ पे इस चुनाव में कॉन्टेस्ट करने के लिए निकले हैं, वो हम डेवलपमेंट की बात करने के लिए निकले हैं। वो एजुकेशन की डेवलपमेंट की बात है, वो एम्प्लॉयमेंट की बात है और वो आरक्षण की बात है, सारी चीज़ों के डेवलपमेंट की बात है। हम ये पैरामीटर्स नहीं रखते कि कौन से कास्ट धर्म और प्रांत और कौन सा पक्ष है करके। हम डेवलपमेंट की बात करते हैं, हम हर एक युवाओं के पास में जा रहे हैं, युवा हमको सपोर्ट कर रहा है, जिस तरीके से हम इस चीज़ को रख रहे हैं उस चीज़ से वो, वो अप्रिशिएट कर रहे हैं और हमारे साथ में खड़ा है। और हमारा विजन और हमारा जो कंसेप्ट है वो क्लियर है, वो एकेडमिक है, वो युवाओं के हित के लिए। इसलिए आम आदमी जैसे पार्टी ने जिसने इस देश के अंदर में एक डेवलपमेंट का एक मॉडल तैयार किया है, वो भी हमारे पीछे में ताकत के साथ में खड़ी है। उसका वो पार्टी का इन्फ्लुएंस कितना है कितना नहीं, जितना भी है वो डेडिकेटेडली और ऑनेस्टली हमारे पीछे में ताकत के साथ में खड़ी है। दूसरी बात ये कि आज तक जो होते आ रहा है, मैं सर के ऊपर भी कभी मैंने आपने सोचा नहीं होगा कि सर के ऊपर मैंने कभी एलिगेशंस किया या वानखेड़े सर के ऊपर भी मैंने कभी एलिगेशंस किया, बल्कि सब लोगों ने मेरे ऊपर एलिगेशंस किया। इसका मतलब ये है कि इनका प्रतिस्पर्धी मैं हूँ, मैं नहीं मानता कि मेरे प्रतिस्पर्धी है, मेरे
नहीं भाई, मैंने कभी एलिगेशन नहीं किया किसी पर,
ना मैंने किया,
प्रतिस्पर्धी है।
हमने नहीं किया,
ये गलत बात है अतुल कि
हाँ, दूसरी दूसरी
गलत बात है ये।
मैंने,
सुनो सुनो सुनो,
नहीं नहीं,
देखो नहीं नहीं अतुल मैं रोक रहा हूँ,
मेरे पर्सनल लेवल के ऊपर भी नहीं नहीं सुनो
नहीं नहीं, मैंने कभी नहीं किया,
हमने नहीं किया,
सुनो सुनो, हाँ हाँ
चुनाव प्रचार में
मैंने नहीं किया,
वो होता है होता है, लेकिन एक
ये बातें बहुत है, लेकिन
क्योंकि
मगर
डिप्लोमेसी मेंटेन
आप
लेकिन लेकिन
हमने नहीं किया।
आपके टीम,
जिस तरीके से मेरे को मेरे ऊपर टारगेट किया तो मैं इस चीज़ को ज़्यादा तवज्जो नहीं देता, उस चीज़ को इग्नोर करके मेरे को काम बहुत है। हमने जिस तरीके से नेटवर्क तैयार किया है, जो युवा हमारे साथ में, सीनियर्स लोग हमारे साथ में है, वो जो प्रिपरेशन होना चाहिए Graduate Constituency के लिए, वो हमने पूरे तरीके से तय किया है। और टेक्निकल बात ये, लोगों को हम कनेक्ट कर रहे हैं और लोग हमारे साथ में। दूसरी इंपॉर्टेंट बात है कि most of the academic organisations, यानी मैं ये बताना चाहता हूँ कि गोंडवाना यूनिवर्सिटी की जो doctor Baba Saheb Ambedkar teachers association है, जिनके गोंडवाना यूनिवर्सिटी में नौ सीनेटर्स है, नाइन सीनेटर्स है, वो हमारे साथ में गोंड चंद्रपुर और गढ़चिरौली जिले में हमारे साथ में काम कर रहे हैं। तो जिन लोगों को एक्सपीरियंस है ये एक, वो हमारे साथ में पूरे के पूरे लोग ताकत के साथ में खड़े हैं। रही बात सर की, तो मेरे को या लोगों को भी बहुत सारा कंफ्यूजन कि डेकाटे सर एग्जैक्टली कौन से पैनल से खड़े। वो कभी बोलते हैं कि परिवर्तन सीनेट परिवर्तन पैनल से हो, कभी बोलते हैं कि एक ही बेकी से हो, पेपर में कभी आता है कि डेकाटे सर बीएसपी के कैंडिडेट है करके। तो उन्होंने थोड़ा क्लियरिटी देना चाहिए कि एग्जैक्टली वो है क्या करके, क्योंकि मैंने जब फॉर्म जब सुना था डेकाटे सर ने दो फॉर्म भरे थे, एक अपक्ष भरा था और एक बीएसपी का फॉर्म भरा था, तो वो वो क्लियरिटी नहीं हो रही है, होने वो क्लियरिटी होनी चाहिए और लोगों को और सोसाइटी को भी क्लियरिटी होनी चाहिए।
सर जी आप आप क्लियरिटी दीजिए और आपने एलिगेशंस क्यों किए ये भी बताइए।
हाँ, आ, मेरे ऊपर एलिगेशन ये लगाया सोशल मीडिया के माध्यम से कि उस दिन मैं विभागीय आयुक्त कार्यालय में फॉर्म भरने गया था मेरे उम्मीदवारी का। तो मैं विभागीय आयुक्त कार्यालय का जो सभागृह क्रमांक एक है वहाँ पर मैं फॉर्म भर रहा था। अब वो हॉल सबके लिए उपलब्ध कराया गया था, आप भी वहाँ जाके फॉर्म भरे होंगे, अतुल भाई आपने भी फॉर्म भरा होगा उसी हॉल में, वहाँ माइक लगे हैं और वहाँ पे देश के प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति जी का वहाँ पे फोटो है।
यस मैं भी, सब सब लोग बैठे थे उसी हॉल में बैठ के भी। हाँ, स्क्रूटिनी का डे है।
तो किसी ने, अब मैं फॉर्म भरा था उसी समय भारतीय जनता पार्टी के जो कार्यकर्ता है, जो मंत्री है, आमदार है, वहाँ पर एंट्री एंट्री किए। तब उसी समय बराबर किसी ने, उसका नाम भी मैं यहाँ पे ले सकता हूँ, उसके खिलाफ में मैंने कंप्लेंट डाली है with with phone number.
और डालो, लो ना नाम लेने में क्या है, क्या लेना
नाम लेना चाहिए, ओपनली नाम लेना चाहिए।
राहुल मोरे नाम के जो आ, ये है व्यक्ति, उन्होंने फोटो खींचा है और उसमें एक फेक आईडी के माध्यम से साहिल पाटिल नाम की फेक आईडी फेक आईडी बनाई गई है। अब किसकी है क्या नहीं मुझे नहीं पता। उसमें देखो हा डेकाट्या बीजेपीच्या कार्यालयामध्ये जाऊन बीजेपीचा डमी उमेदवार भरताय, अशा प्रकारची माझी बदनामी आहे सोशल मीडियावर चालवलेली है।
फॉर्म भरता है। तो यांची एटीट्यूड मजबूत है, म्हणजे इनकी एटीट्यूड मजबूत है आपके खिलाफ, इतना सब, सब कुछ कर रही है।
इतना
मगर मिसयूज हो रहा
हाँ, ये, ये, ये
आपकी आपकी
ना,
गलत है, ये हमने नहीं
मजबूत नहीं है।
नहीं नहीं मिसयूज हो रहा ना
किया है,
देखो
भाई,
ये हमने नहीं किया है, ये हमने
अभी ये
अच्छी बात है ना।
नहीं किया है। आप नहीं, नहीं, सुनो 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 सुनो,
कहने के लिए नहीं नहीं अतुल टीवी पर
चलो ठीक है, ये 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 ये
ये हमने किया है हमारी टीम ने।
टीवी पर डिबेट के लिए ठीक है
बातें चलती रहेगी।
हम, हम निगेटिव, निगेटिव, निगेटिव प्रो,
कि हमने नहीं किए। अच्छा सुनो, नहीं किए, मेरे पास स्क्रीनशॉट है जो एक ही बेकी में काम कर रहे हैं, जो कि सीनेट परिवर्तन पैनल जो एक संघ पैनल थी उसमें फूट के एक, एक ही को बेकी की है इन लोगों ने। मेरे पास उनकी स्क्रीनशॉट है कि उन्होंने मेरे बारे में पूरे सोशल मीडिया पे वो बात फैलाई है।
निगेटिव हम निगेट, निगेटिव प्रमोशन हम कभी करते नहीं है।
चलो आपको वो प्रतिस्पर्धी मानते हैं, वो ऐसा ऐसा समझ के चलते हैं, लेकिन
हमारा प्रति
अरे भाई,
मुझे बताइए अतुल ने,
सुनो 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 सुनो, हमारा प्रति, हमारा, हमारा प्रतिस्पर्धी, हमारा प्रतिस्पर्धी बीजेपी है, हमारा प्रतिस्पर्धी कांग्रेस है, और वो उनको टारगेट करके हम चल रहे हैं, हम उनको ही
अरे भाई ये विधान परिषद का इलेक्शन है, ये कोई विधानसभा का इलेक्शन नहीं है। तो वही तो प्रॉब्लम है ना कि हम आपस में लड़ रहे हैं।
चलो हम हम ये
टारगेट किया, हमको उनको
अतुल, अतुल सुनना,
ये
हराना है, इसलिए हमको आगे जाना है।
हम हम आपस में लड़ रहे हैं ना, ये दुख की बात है। मुझे तो लगता है कि फुले शाह अंबेडकर आंदोलन का डीएनए टेस्ट करना चाहिए कि साला ये हमारे आंदोलन को ये क्या शाप है क्या, चाहे सांस्कृतिक हो, सामाजिक हो, राजकीय हो, वो टूटता है। और यही बात मैंने एक बार अतुल ने जो कार्यक्रम अरेंज किया था वहां मुझे बुलाया गया था, वो बात कही, मैं थोड़ा सा मुझे बोलने दो,
चलो ठीक है,
हाँ,
वो वीडियो अभी भी चल रहा है।
खुद ने जाहिर किया वो वीडियो में कि ये कंसेप्ट किसने रखा आपके सामने, और
बोलो
हाँ
जब भी आप बोलते थे कि कैंपस में कहीं तो भी हुआ था करके,
हाँ, वो बात नहीं है।
आप कैंडिडेट किसके हैं बताइए अभी।
हाँ यस यस, मैं बता रहा ना, सीनेट परिवर्तन पैनल की निर्मित में ही ये घोषणा हुई थी या ऐसा सोचा थी कि हम लोग जिस इलेक्शन में चिन्ह होते हैं, मतलब विधानसभा लोकसभा में, वो चुनाव हम लड़ेंगे नहीं।
हाँ कैंडिडेट किसके वो बताइए आप।
उसके पीछे कारण ये है, ऑलरेडी हमारे समाज में इतने सारे राजकीय पक्ष हैं, वहां क्या हम और एक राजकीय पक्ष बनाएंगे और एक सिंबल लेंगे, इसलिए वो चुनाव हम नहीं लड़ेंगे। सीनेट, पदवीधर और शिक्षक, ये तीनों ही हमारे कार्यक्षेत्र है, रहेंगे और थे, आज भी है कि जहां चिन्ह नहीं होते वहां सिर्फ नाम होते हैं।
हम्म, ठीक है, ओके,
उसी माध्यम से सीनेट परिवर्तन पैनल ने जिस दिन नोटिफिकेशन आया मतदार नोंदणी का, तब से हमने काम किए। अभी उसकी हिस्ट्री ऐसी है, हम लोगों को ये बहुत लेट पता चला कि हमारे कुछ मित्रों ने एकी बेकी टीम बनाई और उस एकी बेकी के टीम के माध्यम से विधान परिषद अलग से कुछ लड़, लड़ने, लड़के इस एकी का बेकी करने का ठान लिया है, ये हमको बहुत बाद में पता चला। हमको लगा कि हमारे जो है, क्योंकि अतुल भी हमारा है, धम्मा मनवर जी थे, वो भी हमारे हैं। पैनल का नाम भी हमारा दिखता था, स्लोगन भी हमारा, टी शर्ट के नाम भी हमारा। अच्छा बात है यार, अगर हमारे बंदे काम कर रहे हैं समाज में जाके तो हम क्या विरोध करेंगे उनका? उसी दौरान एक कार्यक्रम अरेंज किया गया, मुझे बोला गया, I was not I was not suppose to speak as a speaker. मैं वहां कहाँ बैठा था? प्रेक्षक में। संचालन करने वाले उनका नाम वैशाली गोस्वामी मैडम ने मुझे बुलाया कि डेकाटे सर यहाँ उपस्थित है, वो भी यहाँ बात रखेंगे। अब वो कार्यक्रम हमारा छे, अतुल वहाँ पे बैठे थे, धम्माल सर थे, बाकी लोग थे, बालाधरे साहब थे, रमेश पिसे थे, सारे थे। अब मैं वक्ता नहीं था, मैंने बोला कि हमने सीनेट परिवर्तन पैनल जो बनाई थी, ये जो इस सीनेट परिवर्तन पैनल का जो एकीकरण है या तो फिर जो स्लोगन है, वो स्लोगन एक स्लोगन नहीं है, वो विचार है कि हम एक साथ एक दूसरे के खिलाफ लड़ते हैं और अभी एक होकर लड़ते हैं तो हम ये समाज में जीत सकते हैं। ये मॉडल हमने समाज सामने पेश किया और उस पैनल में सीनेट परिवर्तन पैनल, ये एक विषय व्यक्ति विशेष के बारे में नहीं कहा मैंने, उस स्टेज पर अतुल बैठे थे और बाकी लोग थे, तो जो आदमी स्टेज पे बैठा होता है तो जनरली उनका नाम आता है। इसका मतलब ये नहीं कि सीनेट परिवर्तन पैनल सिर्फ अतुल ने ही बनाया और उस पूरा क्रेडिट अतुल को जाता है, इसका ये नहीं है।
चलो ठीक है, वो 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 बात समझ गई हमें। मैं अभी ये जानना चाहता हूँ कि आप अभी जो उम्मीदवार हैं, आपको जैसा मैंने पहला क्वेश्चन कहा था कि जीतने के लिए सभी जो घटक है, कम्युनिटीज़ है, उनकी वोट ज़रूरी होते हैं कि आप आपने कब तक कहाँ कहाँ तक पहुँचे हैं?
हाँ,
बीएसपी का सपोर्ट की बात जैसा इन्होंने कहा कि मायावती का ही लेटर होता है वगैरह, वो बताइए आप।
जो प्रदेश अध्यक्ष है एडवोकेट संदीप ताजने साहब, उनके आदेश से मुझे 25 तारीख को इस नागपुर जिला प्रभारी जो है माननीय नितिन शिंगाड़े जी, उन्होंने और माजी प्रदेश महासचिव माननीय जितेंद्र घोड़ेसवार जी, इन्होंने मुझे प्रदेश अध्यक्ष का एक लेटर मुझे दिया है कि हम प्रशांत भास्करराव डेकाटे को बहुजन समाज पार्टी का समर्थन घोषित करते हैं और उसमें लिखा गया है कि कांग्रेस और बीजेपी जो मनुवादी पार्टी है उनको हराने के लिए सारे पक्ष के कार्यकर्ता पदाधिकारी इन्होंने उन्होंने सहकार्य करना चाहिए। ऐसा लेटर मेरे पास है।
हमने वो उसको जब वेरीफाई किया तब ऐसा पता चला कि वो ऑथेंटिकेटेड नहीं है वो लेटर।
एक मिनट, एक मिनट, मैं बोलना चाहूँगा, फिर मैं बोलना चाहूँगा अतुल, अगर किसी लेटर को ऑथेंटिसिटी की जब बात आती है तो जिसकी सही उस लेटर पे है उसको फोन करके या उसके माध्यम से करना चाहिए, ना कि सोशल मीडिया पे।
नहीं आ, हमने आ, नहीं, हमने उसको ऑथेंटिकेट करने की हमने भी हमने भी सोचा, हमने भी बात की। तो प्रदेश अध्यक्ष का और प्रदेश के जो कुछ नेताओं का कहना था कि हम लोग उनके सपोर्ट में, समर्थन में हैं, इस तरह की उन्होंने बात कही। मैं सर से बात राहुल वानकर सर के पास में आऊँगा। सर, ओबीसी, जैसा मैंने पहले भी कहा था, मेरा मुद्दा यह था कि आप जीतने के लिए चुनाव लड़ रहे हैं।
क्लियर हो गया सर।
तीनों भी जो है, ऐसा इनका दावा है कि हमने काफ़ी ग्राउंड रूट पे मेहनत की, इनका भी दावा है कि हमने बहुत ग्रास रूट से आए हैं और ऑलरेडी वो पिछले तेरह सालों से इस फील्ड में ही, सेगमेंट में ही काम कर रहे हैं और बहुत अच्छी मार्केटिंग स्किल भी है उनकी।
बिल्कुल ठीक है,
अतुल भी एक युवा जोश है और उसका भी बहुत अच्छा एक जो नेटवर्क है बना है। दोनों भी उम्मीदवार बहुत तगड़े हैं क्योंकि बीएसपी का सपोर्ट इनके साथ में आया है। मैं ये जानना चाहूँगा कि वंचित बहुजन आघाडी, जैसा आपने कहा था कि पॉलिटिकल आपके पास में भी फॉर्म है और पॉलिटिकल पार्टी के रूप में वंचित बहुजन आघाडी ने अपना एक अच्छा एक दस्तक दी है महाराष्ट्र में। मैं बार बार इस बात को दोहराता हूँ कि आप लोग ने बाकी के वोट्स की क्या तजवीज़ की है, क्या जुगाड़ किया है।
करेक्ट करेक्ट करेक्ट। अब मैं उस पर आता हूँ। आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन किया, थैंक्स फॉर दैट. तो हमारा जो सोशल इंजीनियरिंग है दुनिया, मेरा जो प्रचार प्रमुख है वो कौन है? प्राध्यापक Ramesh Pise, he belong to Teli community.
वो बीएसपी के थे।
वो पहले बीएसपी के थे, अब हमारे साथ है। दूसरे जो इसको सूत्र संचालन कर रहे हैं पूरा, वो है डॉक्टर रमेश गजबे, जो रमेश गजबे जी माजी मंत्री है, मंत्री रह चुके हैं। तीसरे हमारे साथ जो काम कर रहे हैं, रात दिन काम कर रहे हैं, वो है हेडाऊ जी, संजय हेडाऊ, जो माजी खासदार के लड़के हैं, समझे। और हमारे नागपुर जिले का जो अध्यक्ष है, सुनिए, नागपुर जिले का ये नाई समाज से आता है, वाटकर जी। हमारे चंद, ये इसका जो अध्यक्ष है गंगारे जी है, जो खासदार रह चुके गंगारे, उनका लड़का हमारा वर्धा जिले का अध्यक्ष है, सुनिए। दूसरा हमारा जो खंगार है वो मच्छीमार समाज से आता है, जो अध्यक्ष है भंडारे का। तो इस तरह से हमने पूरा सोशल इंजीनियरिंग कर चुके हैं। और हमारा आदेश, हमारे को आदेश है बाला साहब का कि कोई भी कार्यकारिणी बनानी है, शहर की बननी है, तालुका की बननी है, तो 50% ओबीसी चाहिए, एस सी एस टी चाहिए।
ओके,
और आपको दूसरी बात मैं बताऊं कि हमने जो 36 विधानसभा मतदार संघ आती है ना इसमें, और 6 लोकसभा आती आती कि नहीं, तो हमने, आप हमारा इतिहास देखिए कि 36 लोकसभा हमने लड़ी, विधानसभा लड़ी, तो हर जाति को प्रतिनिधित्व दिया हमने, समझे। और जो लोकसभा भी लड़ी तो हर जाति को प्रतिनिधित्व दिया हमने। भंडारा से किसको लड़ा हमने? नागपुर से सिर्फ बुद्धिस्ट था, अब यहाँ से किसको लड़ा है? चंद्रपुर से हमने माड़ी समाज को लड़ा है, है ना, चंद्रपुर से माड़ी समाज को लड़ा है हमने, वहाँ से आ, इसको लड़ा है, अपने एसटी को लड़ा है, कहाँ से? गढ़चिरौली से।
आपके दो लोग तो विधायक बन, बन गए अभी, वो जो चंद्रपुर के अनिरुद्ध बनकर थे, वो यशपाल भिंगे थे नांदेड़ के।
देखो कैसा है कि उनके पास के लोग, नहीं नहीं एक बता था ना, हमारे हमारे लोग को लेके भगना ये कांग्रेस की आदत है, सुनिए ना, कांग्रेस की आदत है ये कांग्रेस, क्योंकि उनके पास के लोग खत्म हो गए, अब हमारे से बोरो कर रहे हो तो ठीक है, हम उसको नरिश करते हैं, तुम आए थे बोरो कर रहे हो।
शेवटचा बस शेवटचा। तो आपने संभाल के नहीं रखा उनको?
नहीं नहीं, क्या सम, देखो एक बात देखो ये भाई, भैया रमन जी एक बात देखिए, जो जो उनकी पर्सनल एम्बिशंस रहती है वो पर्सनल पर्सनल एम्बिशंस विचारधारा से ऊपर होती है, और जो लोग विचारधारा को टिके होते हैं वो लोग अपने पर्सनल एम्बिशन को सेकेंडरी मानते हैं, समझे। तो ये लोग पर्सनल एम्बिशन लेकर जीने वाले लोग हैं, और जो पर्सनल एम्बिशन लेकर जीता है वो समाज का नुकसान करता है।
तो मेरा इतना कहना है कि ये लड़ाई कैसी है, सिंपल लड़ाई, मैं आखिरी में कंक्लूड करूंगा। ये लड़ाई आरक्षण विरोधी और संविधान विरोधी वर्सेस आरक्षण समर्थक और संविधान समर्थक, इसकी लड़ाई है। और बीजेपी को और कांग्रेस को सिर्फ वंचित ही टक्कर दे सकती है, क्योंकि दी है और देगी और उसको ही भविष्य है। ये लोग आते हैं, कुछ तो भी पैनल बनाते हैं, कुछ तो भी एक ग्रुप बनाते हैं और उसके बाद में कहाँ डिसअपियर होते हैं राजनीति की, इसके ऊपर में हमको समझ में नहीं आता। तो जो लिगेसी लेकर चल रहे हैं बाबा साहब की, मैं समाज को एक ही बोलूँगा कि बाबा साहब का वो खून है और विचारधारा लेकर चलने वाला आदमी है, और बाबा साहब को आप मानते हो, सही में आपको उप-, उपकृत किया है बाबा साहब ने आपको, ऐसे आपको लगता है, तो एक वोट, एक नंबर का वोट इंजीनियर राहुल वानखेड़े को दीजिए, एक नंबर का दीजिए, बाकी हमारे साथी इनको बांट दीजिए।
Thank you Rahul ji, मैं अभी कंक्लूड कर रहा हूँ, इस पूरी चर्चा का समाप्त कर रहे हैं हम लोग। आ, दो मिनट में आपको दो मिनट, आपको आपको दो भी दो मिनट। आप चुनाव अगर जीतते हैं तो आप युवाओं के लिए, बेरोजगारों के लिए, या फिर जैसे हमने आरक्षण की बात कही उस पर आप कैसा काम करेंगे?
युवाओं का सबसे बड़ी समस्या है अंशकालीन जो पदवी दी है पदवी धारकों को, वो कुछ किसने दिया है, ये अगर ध्यान में रखा जाए, ये पूरा का पूरा बीजेपी और कांग्रेस ने इस झमेले में डाला है। आज अंशकालीन कर्मचारियों की सबसे बड़ी समस्या है पदवी धारकों की। दूसरी बात, नागपुर डिवीजन में जो भी लड़का ग्रेजुएट्स होता है उसको जॉब के लिए माइग्रेंट होके पुणे या मुंबई जाना पड़ता है। उसके पीछे का रीजन है कि यहाँ पे औद्योगिकरण नहीं हुआ है, और औद्योगिकरण नहीं होने के पीछे का सबसे बड़ा रीजन है कि यहाँ पे पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन उतना स्ट्रांग नहीं है जो कि यहाँ के पदवीधरकों के ऊपर बात कर सके, रिप्रेजेंट कर सके, उसको, उसको हाउस में ऊपर जाकर बात कर सके। लेकिन ये हम पहले भी बोल चुके हैं कि पदवीधर मतदार संघ के आमदार को हमको न्याय देना है। न्याय देना है इन the sense पदवीधरकों का रिप्रेजेंटेटिव ये पदवीधरकों के ऊपर बात करना चाहिए हाउस के अंदर में, लेकिन 60 साल में अब ऐसा कभी भी कहीं पे भी दिखाई नहीं दिया। ये लेगेसी है, ये लेगेसी को हमको ब्रेक करना है। एजुकेशनल डेवलपमेंट के ऊपर बात करना है, ग्रामीण, ग्रामीण एजुकेशन को हमको डेवलप करना है। और हो सकता है दिल्ली में एक मॉडल एजुकेशन का डेवलप हो सकता है, तो यहाँ क्यों नहीं हो सकता है। उसके लिए कंस्ट्रक्टिवली काम करना पड़ेगा, उसके लिए राजनीतिक स्तर के ऊपर और सामाजिक स्तर के ऊपर। और सामाजिक स्तर के ऊपर हम तो पिछले 12 सालों से काम कर रहे हैं एजुकेशन, उसके ऊपर हायर एजुकेशन का प्रॉब्लम है, ऐसे बहुत सारी समस्या है कि जो यूथ के लिए हमको एक डेवलपमेंट के लिए काम करना पड़ेगा। हम जात, धर्म, पंथ और इसके चक्कर में नहीं रहना चाहते। युवाओं को भी आज की व्यवहारिक और धोरणात्मक समस्या इतनी बढ़ गई है कि वो जाति के आधार पर या धर्म के आधार पर या कौन से पार्टी में कौन से जाति के लोग हैं उसके नहीं है, नहीं।
नहीं, वोट तो जाति के आधार पर भारत में अभी भी होते हैं, धर्म के आधार पर भी अभी भी वोट होता है।
और ऐसा अगर जाति के आधार के ऊपर हम अगर बात करते होंगे तो हम बाबा साहब अंबेडकर की विचारधारा को नहीं मानते, ऐसा नहीं, क्योंकि बाबा साहब ने तो कास्टलेस सोसाइटी का कंसेप्ट देखा था।
सर यस यस, मैं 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 आपसे मैं मैं आपकी बात को यहाँ से सर को ये कनेक्ट करना चाहूँगा कि आज भी इलेक्शन जात और धर्म के नाम पर ही होते हैं, आप कैसा कंक्लूड करेंगे इस बात को?
हम बार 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 कास्ट का उल्लेख अगर करते हैं।
क्या होता है, जाति को ब्रेक करना। देखो, बाबा साहब अंबेडकर 23 जनवरी 1919 को साउथ ब्यूरो कमेटी सामने अपनी साक्ष्य देने गए जी।
दो मिनट में।
तो उसमें उन्होंने कहा है कि caste system is social evil but that will be eradicated by by the political process. ध्यान में रखिए, ये सबसे बड़ा मुद्दा है।
ओके,
तो उसमें बाबा साहब ने स्पष्ट कहा है, तो हम पॉलिटिकल प्रोसेस से उसको ले रहे कि उस उस जातियों को हम पॉलिटिकल एस्पायरेशन में ला रहे कि भाई जिनको पंचायत समिति का किसी ने टिकट नहीं दिया, हमने लोकसभा का और विधानसभा का टिकट दिया, क्योंकि वो जातियां जब तक पॉलिटिसाइज नहीं होगी, उनके हकों के बारे में जब तक वो जागरूक नहीं होगी और तब तक वो लड़ाई के लिए तैयार नहीं होगी। तो ये सारी micro OBC, S C, S T, D T, N T, V J N T, इन सबको हम खड़ा कर रहे हैं। और साथ में मैं आपको बता दूं कि मेरा पहला प्रायोरिटी ये रहेगा कि सबसे पहले पाँच हज़ार रुपया महीना ये जो बेरोजगार है उनको चालू होना चाहिए, क्योंकि उद्धव जी ने बोला है, वचननामा दिया है कि हम पाँच हज़ार रुपया महीना उनको चालू करेंगे। तो मेरी लड़ाई वो रहेगी। और मैं लड़ाई कैसे लड़ूंगा मालूम है आपको? मैं तो पैंथर हूँ सतहत्तर का, हमारे खून में संघर्ष है। तो मैं आवाज़ उठाऊंगा अंदर और मेरे सारे साथी विधानसभा को घेराव करेंगे। कैसी सवाल नहीं होता। तीस हज़ार प्राध्यापक पदों की संख्या है वो हम भर, भरने देंगे। साढ़े चार लाख पद खाली है और इसमें सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा S C, S T, D T, N T, V J N T के नाइन्टी फाइव परसेंट लोग हैं जि, जिनको रोजगार मिले।
बट आपकी सरकारी नहीं तो एक अकेला आदमी क्या करेगा?
नहीं नहीं, देखो लड़ाई दो चीज होती है। देखो भाऊ, हमने अभी बस चालू की है, ये ना एसटी चालू की है ना, तो क्या सरकार थी क्या हमारी? सरकार थी क्या? हमने केस करताले चालू किया, सरकार थी क्या हमारी?
ठीक,
भाई सरकार की बात अलग होती है और लड़ाई की बात।
लड़ाई की बात अलग होती है, बिल्कुल बिल्कुल लड़ाई की बात अलग होती है।
देखो पार्लियामेंट में सिर्फ पार, पार
सर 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 अब कम अप करना है, आखिरी मैं आपके पास आऊँगा।
जी
दस हज़ार, बीस हज़ार और अब आप दावा कर रहे हैं बीएसपी के समर्थन का, आप अगर जीतते हैं आपके क्या मुद्दे होंगे? सर ने बताया, आप बताइए।
जीत तो मेरी पक्की है। जीतने के बाद मेरा पहला अपना सवाल जो कि पहला सवाल क्या उठाया गया मेरा है, पहले से हम हमारे इसमें लगी कि नेट सेट ये जो परीक्षा है, जो पात्रता धारक विद्यार्थी है, डीएड बीएड और ये जो शिक्षक लोगों का जो पद भरता है उसका केंद्रीय बोर्ड बने। जिस तरह से एमपीएससी और यूपीएससी एक बोर्ड है वो चयन करता है और जो पात्रधारक उम्मीदवार है उसको कंसर्निंग इंस्टीट्यूट में भेजता है। तो जो ज्वलंत मुद्दा अभी रखा गया अपने विदर्भ में या महाराष्ट्र में है कि नेट सेट धारक, डीएड बीएड धारक जो पदवीधर है उनका चयन करने के लिए एक निवड़ समिति बनाई जाए और उसके माध्यम से ही चयन हो, ये हमारा पहला मुद्दा रहेगा।
दो मिनट है बस, एक मिनट है आपके पास।
दूसरी बात यह है कि राष्ट्रीय शैक्षणिक धोरण 2020 ये जो लागू हुआ है, उस धोरण के लिए हम आंदोलन की तैयारी कर रहे हैं। जैसे कि वानखेड़े साहब ने कहा कि अगर सरकार से लड़ना है तो सभागृह के अंदर रहना ही जरूरी नहीं है, सभागृह के बाहर रहकर भी लड़ाई लड़ी जा सकती है। आप अगर राष्ट्रीय शिक्षा धोरण 2020 का थोड़ा सा स्टडी करोगे तो वहाँ के जो पॉइंट्स है इतने खतरनाक है कि आने वाले दिनों में स्कूल ये शब्द गायब कर दिया गया है और उसको नाम दिया गया है स्कूल कैंपस। जिस स्कूल कैंपस जो दिया गया है, जिस तरह से मल्टी स्टोरी बिल्डिंग होती है, उसमें अभी अदानी और अंबानी जैसे लोग ही शिक्षा क्षेत्र को हैंडल करेंगे और उसमें बहुजन समाज के लोगों को, विद्यार्थियों को शिक्षा लेना बहुत दुष्कर हो जाएगा। तो उसके खिलाफ भी हम आंदोलन करेंगे। अगर कोई आमदार, चाहे विधान परिषद का हो चाहे विधानसभा का हो, वो अगर आंदोलन करता है तो उसके पीछे एक बड़ी बात होती है। तो हमारे ऐसे बहुत सारे मुद्दे हैं जो लेकर हम,
और मुझे ऐसा लगता है कि आज की डिबेट जो है काफ़ी फ्रूटफुल रही। जो भी दर्शक इस डिबेट को देख रहे हैं, आपको ये तय करना है। हमने आपके सामने तीनों उम्मीदवार जो थे, हालांकि हमने बाकी के भी उम्मीदवार को बुलाए थे कांग्रेस बीजेपी के, लेकिन मनुवादी होने के शायद वजह से नहीं आए होंगे।
वो तो आने से रहे, मैं तो समझ।
तो ये तीनों उम्मीदवार, क्योंकि एक एस्पिरेशन क्रिएट हुआ है हमारे कम्युनिटी में, विशेषता बहुजन समाज में, कि ये चुनाव जो लगभग केवल बीजेपी जीतती आई है या फिर ब्राह्मण उम्मीदवार जीतते आए हैं, इस बार बहुजन समाज का भी व्यक्ति जीत सकता है, एस्पिरेशन क्रिएट हुआ। और इसी एस्पिरेशन के चलते जो है आज तीन जो तगड़े उम्मीदवार हैं, बेहतरीन उम्मीदवार आपके सामने हैं। अब ये आप लोगों को तय करना है कि किसे आपको वोट देना है, ये जनता तय करेगी। और चार तारीख को हम देखेंगे कि किससे जनता ने वोट दिया है और कौन जो है जनता की नज़र में खरा उतरा है। आप तीनों यहाँ पे आए, आपने अपनी बात रखी, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय भीम।
धन्यवाद। जय भीम, जय बहुजन, जय ओबीसी।